हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell pharma में। तो हम देख रहे थे अपनी industrial pharmacy first, B pharmacy fifth semester और यहाँ पर हमारी जो है यूनिट सेकंड चल रही थी और इसमें हम जो अपने टैबलेट वाला चैप्टर को देख रहे थे और इस चैप्टर में हम जो अपना ए वाला जो पार्ट है यहाँ तक हम ऑलरेडी इसको Cover कर चुके हैं। तो अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी हो आप जाकर जो है चेकआउट कर सकते हैं। सभी की जो लिंक होगी वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी और बाकी आप चाहो तो प्लेलिस्ट वगैरह देख सकते हो, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस लेक्चर वाइज मिल जाएंगी। चलिए बात करते हैं यहाँ पर। तो आज हम देखने वाले अपने tablet coating के बारे में। तो ये एक बड़ी सी लेंथी वीडियो रहेगी और इसमें tablet coating का जितना भी मटेरियल आपको ए टू जेड सारा कुछ जो आप इस वीडियो में मिलने वाला है। अब चलिए बात करते हैं कि आखिर कौन-कौन से टॉपिक होंगे जो हम आज की वीडियो में Cover करेंगे। तो पहला हमारा यहाँ पर रहेगा tablet coating का इंट्रोडक्शन कि आखिर ये tablet coating होती क्या है। Then हम समझेंगे कि आखिर रीज़न क्या है tablet coating को करने के पीछे। फिर हम देखेंगे types of coating की coating हमारे कितने प्रकार की होती है, sugar coating, film coating, enteric coating के बारे में स्टडी करेंगे इसमें। Then हम देखेंगे coating materials के बारे में, यानी कि कौन-कौन से ऐसे मटेरियल हैं जिसका हम यूज़ करेंगे coating को करने के लिए। फिर हम यहाँ पर कुछ देखेंगे formulation of coating composition. Then हम देखेंगे methods of coating, यानी कि कौन-कौन से मेथड से हम coating कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे इक्विपमेंट, यानी कि जो हम coating कर रहे हैं तो इसके लिए हमको कौन-कौन से इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी या कौन-कौन से इक्विपमेंट हमें यहाँ पे लगेंगे, तो उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। और then हमारा इसमें लास्ट टॉपिक रहेगा defects in coating, यानी कि जब हम coating कर रहे हैं तो क्या-क्या प्रॉब्लम हमारी आ रही हैं या coating के बाद जो हमारी Tablets हैं उनमें क्या-क्या प्रॉब्लम हमको देखने को मिलेंगी। तो ये सारी बातें जो हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं और बाकी जो इसके टाइम स्टैम्प रहेंगे वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा बहुत जल्द, जिससे आपको जो है डायरेक्टली कोई भी टॉपिक देखना हो आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं। चलिए तो सबसे पहले समझते हैं हम tablet coating के बारे में कि आखिर ये coating होती क्या है। तो इसका ना आप सबसे बेस्ट मतलब ऐसा एग्जाम्पल समझो, जैसे मान लो अपने लोग हैं तो मान लो सर्दियाँ आ गई, तो सर्दियाँ आएंगी तो हम लोग क्या करेंगे, हाँ, हम जैकेट्स पहनेंगे बड़ी बड़ी। तो इसके क्या फ़ायदे होंगे, एक तो हम देखने में भी वही स्मार्ट लगने लगेंगे जैकेट वगैरह पहन के, तो एक तो हमारी अपीयरेंस अच्छी हो गई, दूसरा हमको ठंड से भी बचाव हो रहा है, मतलब ठंड वगैरह नहीं लगेगी। तो यहाँ पर हमारी एक तरह समझो कि हमारे ऊपर एक एक्स्ट्रा लेयर चढ़ गई, किसकी, इनर की हो गई या बड़े बड़े जैकेट्स की हो गई या रजाई की हो गई सर्दियों में। तो उसी तरह से हम यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारी टैबलेट होती है, यहाँ पे हमारे ग्रैनुल्स थे उससे हमारी बनी टैबलेट, और उस टैबलेट के ऊपर हम क्या करते हैं एक ऐसे लेयर चढ़ा देते हैं ऊपर, कवर लेयर, और वो लेयर हमारी टैबलेट को पूरी तरह से अच्छे से ऊपर से Cover कर देती है और वही हमारी एक्चुअल में coating प्रोसेस कहलाती है। और इस तरह से मान लो आप ये वाली coating हो गई। अब एग्जाम्पल समझो, इसका बेस्ट, सबसे बेस्ट एग्जाम तो वही है, जैसे मान लो कोई दवा हमारी ये है और ये किसी बच्चे को खिलानी है और ये दवा हमारी बहुत ही ज़्यादा क्या है, कड़वी है, यानी कि बिटर टेस्ट की है, ठीक है, सिंपल समझो। अब इस, इस टैबलेट को अगर हमें किसी बच्चे को खिलाना तो हम कैसे खिला सकते हैं, डायरेक्टली अगर खिलाओगे तो भाई आपको पता है मुंह से होते हुए जाती है तो हल्की बहुत जीभ वगैरह पे टच होती है और जीभ पर अगर टच हुई तो भाई टेस्ट आ जाएगा, और इतनी कड़वी दवा अगर मुंह में जाएगी तो भाई बच्चे तो उल्टी कर ही देंगे, तो वो दवा अपना असर नहीं दे पाएगी। तो इसके लिए सबसे बेस्ट सॉल्यूशन क्या है कि हम इसके ऊपर करा देते coating. अब मान लो हमने इसके ऊपर coating करा दी शुगर coating. अब शुगर coating जब पूरी हो गई तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ऊपर से स्वीट इन टेस्ट हो जाएगी, यानी कि मीठी हो जाएगी। अब ये टैबलेट को अगर कोई भी बच्चा खाएगा तो अपने मुंह में चाहे तो वो थोड़ी देर अपने मुंह में रख भी सकता है, इससे उसको मतलब कोई भी इरिटेशन या कोई भी उल्टी वगैरह ऐसी नहीं फील होगी और वो उस टैबलेट को आराम से खा लेगा और खुशी खुशी खाएगा। वो कहेगा भाई वो मीठी वाली दवा दे दो हमको, मीठी वाली गोली दे दो। तो इस तरह वो दवा बड़े ही आराम से उस बच्चे के पेट में चली गई और अपना जाके असर दिखाया। तो यहाँ पर आपने देखा कि जो हमारी coating होती है वो हमारी कितनी ज़्यादा फायदेमंद होती है। ये बस मैंने आपको एक यूज़ बता दिया कि अनप्लीजेंट है, यानी कि जो ऐसा बिटर टेस्ट वगैरह होता है उसको मास्क करने का काम आता है। मास्क मतलब उसको ऊपर से छुपाने का एक तरह से काम कर रही है जो हमारी coating. तो अगर हम सिंपली डेफिनेशन की बात करें तो क्या बोल सकते हैं कि coating is a process in which the tablet surface is covered by the layer to improve the appearance and to mask the unpleasant taste and odour. यानी कि यहाँ पर जो हमारी एक टैबलेट है उसके ऊपर हम इस तरह स्प्रे या किसी भी मेथड के द्वारा हम क्या करते हैं, टैबलेट के ऊपर एक लेयर पूरी की पूरी चढ़ा देते हैं और वो लेयर का काम क्या होगा, वो उसके अपीयरेंस को इंप्रूव करेगा। यानी कि अब जैसे मान लो ये हमारी सिंपल थी सफ़ेद थी टैबलेट और एक हमारी यहाँ रेड कलर या कोई भी कलर में हमने बढ़िया से उसके ऊपर coating कर दी तो देखने में ये हमारी अच्छी लगेगी, तो अपीयरेंस में ये हमारी अच्छी हो गई। अपीयरेंस का मतलब होता है देखने में कोई चीज़ कैसी है। दूसरा, अगर इसका टेस्ट खराब होगा तो यहाँ अगर हम शुगर coating का यूज़ कर रहे हैं तो इससे उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा और मीठी हो जाएगी, तो भाई बच्चे इसको आराम से खाएंगे। तो वहाँ पर उन्होंने क्या किया, जो अनप्लीजेंट टेस्ट था उसको उन्होंने मास्क कर दिया और कोई अगर ऑर्डर हो गया या कोई स्मेल कुछ भी चीज़ हो, यहाँ पे हम सब कुछ जो है coating के द्वारा ठीक कर सकते हैं। तो इसलिए coating के बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, हमारे फ़ायदे होते हैं। तो coating आप समझ गए होंगे। तो अब हम समझते हैं कि आखिर यहाँ पे मतलब रीज़न क्या क्या है, इस coating को हम कर क्यों रहे हैं। तो देखो, पहला रीज़न तो वही हमारा कि अगर कोई हमारी ऐसी दवा है जिसका अनप्लीजेंट टेस्ट है, यानी कि ऐसा टेस्ट जो हमें मतलब नहीं चाहिए और उसको मतलब हम इजीली स्वेल वगैरह नहीं खा सकते, तो ऐसे टेस्ट और ऑर्डर के लिए हम उस टैबलेट पे coating कर देते हैं, शुगर coating. फिर अगर कोई मान लो ड्रग वगैरह है तो उसको हम प्रोटेक्ट करने के लिए भी coating का यूज़ करते हैं। अब जैसे सिंपल सी बात है, मान लो ये हमारी एक टैबलेट है और इसमें मतलब ये टैबलेट मान लो और ये हमारी पानी में ख़राब हो सकती है मॉइस्चर वगैरह में कहीं पर, तो अगर हम इसके ऊपर क्या कर दें, coating कर दें और ऐसे सब्सटेंस की जो हमारा वाटर इनसॉल्यूबल coating कर दें, तो भाई ये टैबलेट हमारी पानी में ख़राब नहीं होगी, क्योंकि अगर पानी वगैरह आएगा तो वो हमारा ऊपर coating वाले फिल्म से टकराएगा पहले, तो हमारी टैबलेट यहाँ पर जो है बची रहेगी। और इनके कुछ टाइम वगैरह फिक्स होते हैं कि मतलब इतनी देर तक ये हमारी सेव करेगी, ऐसा नहीं वरना परमानेंट अगर हम कर देंगे तो भाई वो पेट में जाके भी डिजॉल्व नहीं होगी। तो ये सब मेथड मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, बस आप समझो कि इस तरह हम इसके ऊपर एक coating कर देते हैं, वो हमारे जो हमारी टैबलेट होगी उसको एनवायरनमेंट वगैरह से भी बचाती है, प्रोटेक्ट करती है, उसको स्टेबल बनाती है और ये हमारा अपीयरेंस को अच्छा करती है, तो हम जानते ही हैं। फिर हमारी दो तरह की टैबलेट और आती हैं, सस्टेंड रिलीज टैबलेट और एंट्रिक कोटेड टैबलेट। तो ये मैंने वैसे आपको पहले भी डेफिनेशन वाले पार्ट में बताया था, तो इसको हम आगे भी जानते हैं। जैसे मान लो कोई टैबलेट हमारी ये, हम चाहते हैं कि इसकी जो रिलीज़ है एपीआई जो इसके अंदर ड्रग है, वो हमारा बहुत ज़्यादा टाइम बाद हो। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हमने एक दो कोटिंग कर दी। तो अब क्या होगा कि जब ये टैबलेट हमारे स्टमक वगैरह में जाएगी तो पहले इसके ऊपर जो कोटिंग है वो पहले क्या होगी, डिसइंटीग्रेट होगी, डिजॉल्व होगी, और जब इसकी कोटिंग खत्म हो जाएगी तब जो है इसके अंदर का ड्रग रिलीज़ होगा। तो यहाँ पर जो होगा इसका थोड़ा सा टाइम बढ़ गया, यानी कि सस्टेन्ड रिलीज हो गया, यानी कि डिले हो गया इसका टाइम, यानी कि जो हमारा एपीआई वगैरह हमारे शरीर में जाके काम करेगा वो थोड़ा सा लेट काम करेगा। तो ये हमारी होती है एंट्रिक कोटिंग, सॉरी ये वाली सस्टेन्ड रिलीज। और जो एंट्रिक कोटेड होता है इसका मतलब क्या है, जैसे मान लो ये हमारी टैबलेट है और हम नहीं चाहते कि ये टैबलेट हमारे पेट में जाके डिजॉल्व हो, एसिडिक मीडियम, यानी कि जो हमारा आपको पता होगा जहाँ पे हम जाते हैं तो हमारा ये होता है जो स्टमक, तो यहाँ पे हमारी जो पीएच होती है वो हमारी एसिडिक होती है। फिर जहाँ हमारी इंटेस्टाइन आ जाती है तो यहाँ पे हमारी पीएच होती है वो हमारी एल्कलाइन यानी कि हल्की सी बेसिक नेचर में होती है। सिंपल सा फंडा है। तो हम चाहते हैं कि हमारी ये टैबलेट क्या हो, वो हमारे इस पेट में ना जाके हमारे इंटेस्टाइन में यानी कि बेसिक मीडियम में जाके क्या हो, डिजॉल्व हो। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक क्या कर देंगे, यहाँ पर इस तरह की कोटिंग कर देंगे, और वो कोटिंग हम उस सबस्टांस से करेंगे जो हमारा इस पीएच में यानी कि जो एसिडिक पीएच है वहाँ पे जाके डिजॉल्व नहीं होगा, और जो हमारी बेसिक नेचर वाला पीएच यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन वहाँ जाके डिजॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह की जो हमारी कोटिंग होती है इसको हम यहाँ पर बोलते हैं एंट्री कोटिंग। तो इस तरह की टैबलेट वगैरह में हम यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा फायदे, आप चाहो तो इसको अपनी तरफ से भी बना के लिख सकते हो कि आखिर क्या रीज़न थे कि हमने tablet coating की ज़रूरत पड़ी। तो ये सारे कुछ कुछ हमारे रीज़न है। अब हम समझते हैं यहाँ पर types of coating के बारे में कि कोटिंग हमारी जो हम कितने प्रकार से यहाँ पे कर सकते हैं। तो वैसे तो और भी ज़्यादा, लेकिन बेसिकली जो हमारी मेन होती है वो हमारी होती है शुगर कोटिंग और फिल्म कोटिंग। और जो हमारा एंट्रिंग कोटिंग है वो ऐसे एक तरह से देखा जाए तो हमारी फिल्म कोटिंग के अंदर ही आ जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर इसको तीन पार्ट्स में एक तरह से हम बोल सकते हैं डिवाइड किया गया है। तो चलिए एक एक करके समझते हैं हम तीनों के बारे में। तो देखो शुगर कोटिंग का तो सिंपल सा फंडा वही हमारा है कि हम जानते हैं कि कोई भी हमारी अगर वो टैबलेट है उसका टेस्ट या तो अनबिटर है या तो कड़वा सा है या कोई अनप्लीजेंट है, यानी कि ऐसा नहीं है जो हम आराम से खा सकें। तो इस तरह के टेस्ट वाली जो हमारी टैबलेट होती है उसके ऊपर हम क्या करते हैं, स्वीट सी या तो सुक्रोज़ की या सुक्रोज और शुगर, आपको पता ही है एक ही मतलब रूप होते हैं थोड़ा अलग अलग। तो इसकी हम क्या कर देते हैं, इसकी हम कोटिंग कर देंगे। तो ये इसके ऊपर एक पूरी की पूरी लेयर से बना देते हैं और देन ये टैबलेट हमारी बहुत ही आसानी से हम मतलब इसको खा सकते हैं। तो जो इस तरह की कोटिंग होती है, यहाँ पर हम सुक्रोज या शुगर का यूज़ कर रहे हैं किसी भी टैबलेट को मास्क करने के लिए, उसके ऊपर कोटिंग करने के लिए, तो वो हमारी कहलाती है शुगर कोटिंग कहलाती है। सिंपल सा फंडा है। अब यहाँ पर ये सारा कुछ आपको वैसे मिल ही जाएगा। अब हम इसके अगर स्टेप देखें कि कितने स्टेप में हमारी ये प्रोसेस कंप्लीट होती है, तो देखो यहाँ पर हमारे बेसिकली पाँच स्टेप है। पहला हमारा आता है सीलिंग यानी कि वाटर प्रूफिंग, दूसरा हमारा यहाँ पर है सब कोटिंग, और सब कोटिंग में मतलब ये आके मैं समझाता हूँ। फिर थर्ड हमारा यहाँ पर स्मूथिंग आता है जिसको हम सीरपिंग वाला भी स्टेप बोलते हैं। फिर फोर्थ हमारा यहाँ पर आता है कलरिंग, और फाइफ्थ हमारा यहाँ पोजीशन आता है पॉलिशिंग वाला। देन हमारी फिनिशिंग हो जाती है और हमको टैबलेट जो है बनी बनाई एकदम मिल जाती है।
तो समझते हैं कि अब ये चीज़ हमारी होगी क्या। तो देखो नॉर्मल आप समझो कि मान लो कोई भी हमारी जो टैबलेट है वो हमारी कंप्रेस हुई और कंप्रेस बन के हमारी इस तरह की एक टैबलेट बनकर आ गई। भाई सीधे मशीन से कंप्रेस होकर निकली है, क्योंकि coating हमारा जो होता है वो कंप्रेशन के बाद का स्टेप होता है, यानी कि जब हमारी टैबलेट बन के कंप्रेस हो जाती है उसके बाद हमारी कोई भी टैबलेट है उसके ऊपर coating की जाती है। तो देखो यहाँ पर हमारी टैबलेट कोर बनकर आ गई। अब इसके ऊपर सीलिंग का मतलब क्या है कि यहाँ पर हम एक इस तरह की पूरी की पूरी फिल्म चढ़ा देते हैं। अब ये फिल्म हमारी कैसी होती है, तो ये हमारी एक वाटर इनसॉल्यूबल चीज़ होती है। अब इसका काम क्या होता है, तो देखो अगर हम इसके ऊपर ये coating कर देंगे तो अब क्या होगा कि जैसे पानी वगैरह, भाई अब ये हमारी पूरी प्रोसेस चल रही है और, और भी कहीं दौरान हमारे मॉइस्चर वगैरह इसमें आएंगे और अगर पानी मिल जाता है आपको पता है, तो वो चीज़ हमारी क्या करेगी, माइक्रोस्कोप में मिलेगी और वो चीज़ हमारी टैबलेट की स्टेबिलिटी को कम कर देती है। तो हमको बचाना होता है कि हमारी टैबलेट के ऊपर कोई भी मॉइस्चर या पानी वगैरह आके ना लग पाए। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब भी हमारी आती है तो इसके ऊपर हम पहले क्या करते हैं, इस तरह की सीलिंग कर देंगे। और ये हमारी सीलिंग क्या होती है, ये हमारी वाटर प्रूफ सीलिंग होती है, यानी कि अब हमारा कोई भी पानी या फिर मॉइस्चर हमारा इसके अंदर इसको क्रॉस नहीं कर पाएगा। और इसको क्रॉस नहीं कर पाएगा तो इसका सिंपल मतलब क्या है कि ये चीज़ हमारी क्या होगी, ये चीज़ हमारी वाटर इंसॉल्यूबल होगी। तो यहाँ पर जो हमारी सीलिंग है उसमें सिंपल हम वाटर प्रूफिंग कर देते हैं अपनी टैबलेट की। एग्जाम्पल इसके जैसे हमारे कुछ सेलेक हो गए या जीन हो गए, ये हमारे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं इसके लिए, और इनको हम सीलेंट नाम से भी जानते हैं। और ये पॉलीमर की तरह ही हमारे होते हैं जनरली, बस सिंपल सी फंडा है हमारा, बाकी ये हमारे स्टेबिलिटी और सेफ्टी को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो ये पहला स्टेप हमारा क्या हो गया, सीलिंग हो गया। अब हमारा आता है सेकंड स्टेप। तो देखो यहाँ पर ये टैबलेट हमारी इतनी बन जाती है, फिर हम इसके ऊपर यहाँ पर सब coating हमारा एक्चुअल में वो मेन फंडा है जहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर coating कर रहे हैं। coating किसकी कर रहे हैं, शुगर coating कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, तो जो हमारा सब coating वाला पार्ट है, आपको देखो नाम से समझ आ रहा होगा, सब coating यानी कि जो मेन coating है उसके अंदर हमारा सब पार्ट है, यानी कि एक इनिशियल स्टेप है। तो यहाँ पर हम सब coating के अंदर क्या करते हैं, अपनी जो टैबलेट वगैरह होगी, देखो यहाँ पर आपको देख रहे होंगे इसके ये थोड़े से शार्प हैं, ये एजेस हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर coating करेंगे। और coating किसकी करेंगे, हमारा कुछ मटेरियल जैसे हमारा एक तो सुक्रोज और गम हो जाएगा, और दूसरा हम यह मटेरियल बनाते हैं जैसे हमारा अकेसिया हो गया, जेलेटिन हो गया, तो ये सब हमारे कुछ मटेरियल होते हैं, इसका हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसका यहाँ पर छिड़काव करेंगे स्प्रे के द्वारा, और इस तरह से इसके ऊपर coating होगी और यहाँ पर हमारा मटेरियल जो वो इसके ऊपर चिपकने लगेगा। यहाँ हम वाइंडर वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं जिससे हमारा ये काम आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो ये टैबलेट के ऊपर हमारे इस तरह से ये पूरी पूरी जहाँ चीज़ें चिपकने लगती हैं और यहाँ पर ये आपस में रोटेट भी करती रहती हैं, क्योंकि भाई एक बार में एक टैबलेट के ऊपर हम यह coating नहीं करते हैं। जैसे आपको मैं यहाँ दिखाता हूँ सिंपली, तो हमारा यहाँ पर वो इस तरह का एक पेन होता है, पेन आप भगवाना टाइप को समझ लो, और ये हमारा रोटेट करता है और ये हल्का सा 40 डिग्री एंगल पे होता है। इसके क्या होता है, जैसे देखो ये हमारा ऐसे रोटेट करेगा तो अब ये घूमेगा, घूमेगा तो ये हमारी टैबलेट्स ऊपर जाएंगे और 40 डिग्री पे है तो भाई थोड़ा सा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा और ये हमारी फिर से नीचे गिर जाएंगी। फिर ये हमारी ऊपर जाएंगी क्योंकि ये रोटेट हो रहा है, ऊपर जाएंगे नीचे, तो ये हमारी टैबलेट इस तरह से, इस तरह से ये टैबलेट्स हमारी क्या होती हैं, ये घूमती रहती हैं, ये हमारी क्या होती है, रोटेट होती रहती हैं। ठीक है, अब हमारा जो ये जगह खाली दिख रहा होगा यहाँ पे हमारे स्प्रे वगैरह और एयर, ड्राई एयर वगैरह लगी होती है, क्योंकि भाई हमको साथ के साथ सुखाने भी है। तो यहाँ इस तरह से हमारा जो स्प्रे है वो इन टैबलेट्स के ऊपर गिरता रहता है और ये टैबलेट्स हमारी इस तरह से रोटेट होती रहती हैं। तो यहाँ पर जो हमारी सब कोटिंग प्रोसेस है, इसमें क्या हो रहा है, इसमें हमारा जो आपने सॉल्यूशन मैंने बता दिया सुक्रोज वगैरह, गम और अकेसिया जेलेटिन वगैरह का प्रिपेयर करके हम एक सॉल्यूशन प्रिपेयर करते हैं, वो हम इसके ऊपर क्या करेंगे, पूरा का पूरा स्प्रे करेंगे। यहाँ पर जो हमारी सब कोटिंग है, इसमें हम एक काम और करते हैं, वो होता है हम डस्टिंग पाउडर का भी यहाँ साथ के साथ यूज़ करते हैं। अब डस्टिंग पाउडर क्यों यूज़ कर रहे हैं, तो देखो सिंपल सी बात है, सुक्रोज वगैरह चीनी आप देखेंगे थोड़ी सी चिपचिपी होती है, यानी कि वो आपस में अटैच हो सकती है इस पेन के साथ भी ऐसे। तो यहाँ पर हम सूखा सा थोड़ा थोड़ा डस्टिंग पाउडर जो है वो भी हम साथ में थोड़ा थोड़ा डालते रहते हैं। कैसे, अब देखो ये टैबलेट है, इसके ऊपर कोटिंग हुई, फिर हम यहाँ पर हल्का हमने डस्टिंग पाउडर डाल दिया, क्यों, जिससे हमारी ये टैबलेट ये टैबलेट आपस में ना चिपक जाए। अगर ये टैबलेट आपस में चिपक गई तो इस तरह का एक बल्कि फॉर्म बना लेंगे और वो टैबलेट्स हमारी फिर क्या हो जाएंगी, ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए हम साथ में यहाँ पे हल्का हल्का डस्टिंग पाउडर भी करते रहते हैं। अब इससे क्या होगा, ये टैबलेट और ये टैबलेट आपस में चिपकेंगी नहीं और ये सारा हो जाता है। और इसको हम आठ से दस बार करीब ये करते हैं, जिससे इसकी बढ़िया से मतलब कोटिंग हो जाए। और ये मटेरियल मतलब यही वाला हमारा स्टेप होता है, इसमें हमारा वेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि एक्चुअल में जो शुगर की कोटिंग है वो हमारी इसके ऊपर यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। तो यही हमारा सारा का सारा इसके अंदर फंडा होता है। और एक चीज़ हमें याद रखनी है कि जब हम डस्टिंग पाउडर डालते हैं तो जो आखिरी वाला हमारा स्प्रे हम करते हैं जब उस पर शुगर की, तो आखिरी वाले के बाद हम डस्टिंग पाउडर नहीं डालते, उससे पहले तक डालते हैं और आखिरी जब हो जाता है और साथ में हम इसकी ड्राइंग वगैरह कर लेते हैं और फिर हम जो है इस टैबलेट को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये चीज़ हमारी होती है सब कोटिंग वाली यहाँ प्रोसेस। और फिर हमारी स्मूथिंग वाली जो जहाँ पर प्रोसेस आती है, सीरपिंग वाली, तो इसके अंदर भी हम क्या करते हैं, अपना सिंपल सा सिंपल जो सीरप सॉल्यूशन होता है वो हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। और वो क्यों करते हैं, क्योंकि देखो आपको पता है हमारी ये टैबलेट्स वगैरह करते हैं तो हल्का सा इन पर रफनेस दिखती है, रफनेस मतलब एकदम चिकने स्मूथ नहीं दिखते। तो वो काम के लिए हम यहाँ पर स्मूथिंग करते हैं और यानी कि सीरपिंग के द्वारा उसके द्वारा हम इस पर बार बार कोटिंग करेंगे इसी पेन के अंदर। और जब हमारी ये टैबलेट निकलेंगी तो एकदम मतलब उनका एकदम चिकना सरफेस हो जाएगा अच्छे से। तो ये हमारी चीज़ यहाँ पर कहलाती है स्मूथिंग वाली। और जब हमारी सब कोटिंग या स्मूथिंग हो जाती है एक साथ, समझ लो आप इनको हो जाते हैं, देन हमारे यहाँ आता है कलरिंग कोटिंग। तो अब भाई नाम से समझ आ रहा है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम अब इसके ऊपर कलर सप्लाई करेंगे। और यहाँ पर हम कलरिंग भी सेम, मतलब हमारे पेन अलग अलग हो जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब इसके ऊपर यहाँ पर इसी तरह से हम इसके ऊपर कलर सप्लाई करेंगे। और जब हम इसके ऊपर कलर्स वगैरह अप्लाई करते हैं और इसके लिए हम यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, वाटर इनसॉल्युबल पिगमेंट्स का यूज़ करते हैं या कुछ वाटर सॉल्युबल डाइज का यूज़ करते हैं। तो वो हम यहाँ पर क्या करते हैं भाई, इनके ऊपर कोट करेंगे और इस तरह हमारी जो भी टैबलेट को कलर देना होगा वो हमारे यहाँ पर कलर पूरे में फैल जाता है। और जब हमारा कलर हो जाती है उसके बाद यहाँ पर हम करते हैं पॉलिशिंग का काम। अब जैसे आपको देखा होगा जैसे जूते वगैरह होते हैं तो भाई नॉर्मल कलर ब्लैक होता है, लेकिन कितने डल लगते हैं, कितने फीके से लगते हैं, लेकिन एक बार उनके ऊपर पॉलिश कर दो तो एकदम चमक जाते हैं न्यू की तरह। तो वो काम हमारा यहाँ भी होता है कि जैसे टैबलेट हमारी कलर वगैरह होकर पूरी तैयार हो जाती है, फिर एकदम चमक नहीं आती है। तो उसके लिए फिर हम यहाँ पर क्या करते हैं, पॉलिशिंग कर देंगे और वो पॉलिशिंग के बाद हमारी टैबलेट होगी वो एकदम चमकदार बन जाती है।
तो इसमें हमारा फिर लास्ट स्टेप क्या आता है, पॉलिशिंग वाला आता है। और पॉलिशिंग हम एक अलग तरह के मतलब सब स्टैंडर्ड कोटिंग पेन में करते हैं। और बाकी ये जो हमारी चीज़ें थी सबके लिए कुछ ना कुछ कंडीशन वगैरह भी होती है, तो बस हमने इतना ज़्यादा लेंदी नहीं लिया है आ, कि मतलब कैसे क्या करना है। बाकी जब हम इक्विपमेंट के बारे में पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कौन कौन से पेन का हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जो हमारी पॉलिशिंग होगी इसके लिए हम यहाँ पर कुछ बीज वैक्स होते हैं, जैसे कार्नोबा हो गया और कैंडीलाल वैक्स वगैरह हो गया, तो इन सब का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर पॉलिशिंग करने के लिए, ठीक है। ये भी आपने देखा होगा बीज वैक्स जैसे हो गया, तो मधुमक्खी के शहद वगैरह से, ऐसी चीज़ों से मतलब कुछ ऐसी ही चीज़ों का यूज़ किया जाता है जिसको मतलब हम लोग खा पी सकते हैं। ऐसा नहीं है आप सोचो कि रियल वाली जो पॉलिश होती है उसको उठा के हम यहाँ कर देंगे, ऐसी नहीं। यहाँ पर चीज़ें हम ऐसी ही यूज़ करेंगे जो हम जो है इन्हें मतलब अपने अंदर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, बॉडी में खा पी सकते हैं। तो ये हमारी थी यहाँ पर शुगर कोटिंग। एक बार फिर से समझो, नॉर्मल हमारी टैबलेट कोर थी, उसको हमने यहाँ लिया, पहले सीलिंग कर दी, वाटर प्रूफिंग कर दिया, उसके बाद हमने यहाँ पर अपनी की सब कोटिंग यानी कि ऊपर हमने यहाँ पर शुगर सॉल्यूशन चिपकाया, अकेसिया जेलेटिन वगैरह का चिपकाया, देन हमने यहाँ स्मूथिंग कर दी, यानी कि फिर से हमने सिंपल सिरप को लिया और उसके यहाँ पे ऊपर कोटिंग कर करके हमने इसको स्मूथ कर दिया थोड़ा सा, यानी कि चिकना सा कर दिया। फिर हमने यहाँ पर अपने कलरिंग एजेंट अप्लाई करके कलर वगैरह बना दिए। कलर के लिए हमने वाटर इंसॉल्युबल चीज़ों का यूज़ किया और जब कलरिंग हो गई तो हमने इसकी पॉलिशिंग कर दी और यहाँ पर हमारी जो टैबलेट होगी वो एकदम तैयार हो जाती है। तो ये हमारे सिंपल यहाँ स्टेप थे शुगर कोटिंग के बारे में। अब हम सेकेंड अपना समझते हैं यहाँ पर फिल्म कोटिंग के बारे में। अब देखो फिल्म कोटिंग की बात की जाए तो देखा जाए तो प्रोसेस वगैरह तो लगभग हमारे वही काम होंगे, हमारे पेन वगैरह भी इसी तरह इस्तेमाल की जाएंगे, लेकिन जो हमारी फिल्म कोटिंग है इसके ऊपर जो हमारी यहाँ पर लेयर, जैसे आपने यहाँ देखा तो देखो यहाँ इतनी सी हमारी टैबलेट थी और देखो कितनी ज़्यादा कोटिंग कर करके हमारी इतनी मोटी सी बन जाती है, पेट वगैरह हमारा बढ़ जाता है। तो वो सारे काम हमारे फिल्म कोटिंग में नहीं होते। फिल्म कोटिंग में क्या होगा कि एक थिन पॉलीमर की लेयर होगी वो हमारी इस टैबलेट के ऊपर चढ़ा दी जाएगी। यानी कि सिंपल देखा जाए तो जैसे मान लो हमारी एक ये टैबलेट है तो इस टैबलेट के ऊपर एक हल्की सी पतली सी लेयर इसके ऊपर चढ़ा दी जाएगी और उसका काम क्या होगा कि बस वो हमारी टैबलेट को हल्का फुल्का जो है प्रोटेक्ट करेगी, बहुत ज़्यादा मतलब इसके ऊपर बल्कीनेस नहीं आता है। अब इसके कुछ एडवांटेज देखो, आप सिंपल समझ के क्या होगा कि हम यहाँ पर Cover करते हैं अपने इसी टैबलेट को एक थिन पॉलीमर लेयर के साथ, यानी कि पतली सी। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको बैकग्राउंड में नॉइज़ या गाने वगैरह सुनाई दे रहे हो तो उसके लिए सॉरी, जैसे आज छठ पूजा वगैरह तो यहाँ आस पड़ोस में बहुत ही ज़्यादा ये सब हो रहा है तो फिर आवाज़ आ रही है, तो उसके लिए सॉरी, थोड़ा सा मेंटेन कर लो। चलिए तो यहाँ बात करते हैं फिल्म कोटिंग की। तो वही सिंपल हमारी क्या करेंगे, हम कोई भी टैबलेट होगी हमारी, उसके ऊपर हम थिन पॉलीमर की लेयर को क्या कर देते हैं, सरफेस पे चढ़ा देते हैं। और जो हमारी लेयर रहेगी वो हमारी लगभग 20 से 100 माइक्रोमीटर की रहेगी, यानी कि माइक्रोन समझ लो, यानी कि अगर देखा जाए कायदे में तो बहुत ही पतली होती है, ज़्यादा मतलब मोटी नहीं होती। एडवांटेज की आखिर मतलब इसके फ़ायदे क्या हैं, उन क्यों कर रही हैं, तो देखो अगर कोई ड्रग है तो उसको हम प्रोटेक्ट करेंगे एटमॉस्फेरिक इफेक्ट से, यानी कि एनवायरनमेंट में, क्योंकि वो टैबलेट हमारी अगर उसके ऊपर एक भी लेयर चढ़ जाती है तो जो हमारी एक्चुअल में टैबलेट कोर है, यानी कि जो मेन मेडिसामेंट है, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आएगा, वो हमारा सेफ रहता है। दूसरा, ये जो हमारी कोटिंग होती है ये हमारी लेस टाइम कंज्यूमिंग होती है, क्योंकि यहाँ पर एक सिंगल स्टेज प्रोसेस है। यहाँ पर एक ही स्टेज में क्या होगा कि भाई डायरेक्ट हम इसके ऊपर कोटिंग करेंगे सिंगल लेयर की, हमें बार बार कोई इधर उधर काम नहीं करना है और हमारी जो टैबलेट होगी कोटिंग की वो हमारी तैयार हो जाती है।
और यहाँ पर देखा जाए तो अगर एक ही सिंगल स्टेप है, एक ही लेयर चढ़ा रहे हैं एक दो, तो यहाँ पर डिसइंटीग्रेशन टाइम भी हमारा जो है ज़्यादा कम नहीं होता, हमारा टैबलेट का एकदम बरकरार रहता है। बाकी हमारा जो टैबलेट है उसका वेट भी हमारा यहाँ पर नॉट सो मच इंक्रीज, यानी कि हमारा टैबलेट का वेट वगैरह भी इंक्रीज नहीं होता। तो ये सब हमारे नॉर्मल सी बातें हैं फिल्म coating के बारे में। अब हम बात करें मटेरियल, यानी कि फिल्म coating के अंदर हम कौन कौन से मटेरियल का यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। तो देखो पहले नंबर पर हमारा आता है पॉलीमर। अब पॉलीमर हमारा फिल्म फॉर्मर। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी, वो था हमारा एंटरिंग coating वाला। तो अगर ये पॉलीमर जो हम ले रहे हैं वो अगर हमारा फिल्म फॉर्मर अगर हमारा नॉन एंटरिंग वाला है, नॉन एंट्रिक, तो ये हमारा हो जाएगा फिल्म coating. लेकिन अगर यहीं पर हम ये मटेरियल हमने अपना एंटरिंग coating वाला उठा लेते हैं तो यही सेम फंडा हमारा कहाँ हो जाएगा, एंट्री coating में। नहीं समझे कोई बात नहीं, आगे जैसे आएगा आपको वहाँ ईजिली समझ आ जाएगा। तो यहाँ मटेरियल समझोगे क्या होता है फिल्म coating में, तो पॉलीमर्स होते हैं हमारे, फिर हमारे कुछ सॉल्वेंट्स होते हैं, फिर हमारे यहाँ पर होते हैं प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, फिर हमारे यहाँ कलरेंट्स होते हैं, और देन हमारे यहाँ पर कुछ मिसलेनियस एजेंट्स वगैरह होते हैं। तो चलिए एक एक करके सभी को समझते हैं। तो देखो पॉलीमर की सिंपल बात की जाए तो ये हमारा क्या होता है, जैसे कोई भी टैबलेट हमारी है तो उसके ऊपर हम इसको क्या करेंगे, इसको इम्प्रूव अपीयरेंस। जैसे मान लो कोई टैबलेट है, हमने उसके ऊपर ऐसी चमकदार एक पतली सी लेयर चढ़ा दी तो उस टैबलेट की अपीयरेंस जो है देखने में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और सबसे वही इंपॉर्टेंट काम क्या है, एटमॉस्फेरिक कंडीशन से क्या होगी, प्रोटेक्ट होगी। तो बस इतना सा काम हमारे यहाँ पर क्या है, फिल्म फॉर्मर्स का है। एग्जाम्पल आपको जरूर याद रखने हैं, दो चार बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ एग्जाम्पल क्या है, जैसे हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज हो गया, एच पी एम सी हो गया, देन यहाँ मिथाइल हाइड्रोक्सी इथाइल सेलुलोज हो गया, इसको हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, एम एच ई सी बोल सकते हैं। फिर हमारे पोविडोन वगैरह, तो इस तरह के कुछ हमारे पॉलीमर्स होते हैं जो हमारे यहाँ पर फिल्म coating में यूज़ किए जाते हैं। फिर हम बात करते हैं यहाँ पर सॉल्वेंट्स की। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर हम कोई पॉलीमर है उसको अप्लाई करेंगे तो भाई उसको सॉल्यूशन की फॉर्म में करेंगे, तो सॉल्यूशन बनाने के लिए हमको सॉल्वेंट भी चाहिए। तो ये सॉल्वेंट्स हमारे सिंपल क्या करते हैं, पॉलीमर को डिजोल्व करने का काम करते हैं, जिससे वो हमारे जो, जो पॉलीमर्स हो गए वो हमारे टैबलेट के ऊपर अच्छे से चिपक पाएँ, डिजोल्व हो पाएँ। तो एग्जाम्पल जैसे हमारा वाटर हो गया, मिथेनॉल हो गया, इथेनॉल हो गया, एसीटोन, यानी कि हमारे एल्कोहल्स वगैरह भी हम इसमें यूज़ करते हैं। फिर हमारे थर्ड यहाँ पर आते हैं प्लास्टिसाइजर। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारी यहाँ पर होती है, और इसका हम यूज़ क्यों करते हैं, तो कोई भी जो हमारी टैबलेट है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी और प्रोसेसिबिलिटी को हम इंक्रीज़ करने के लिए। अब ये सिंपल सी चीज़ें क्या है, तो देखो कोई भी हमारे जो पॉलीमर वगैरह होगा तो ये अगर देखा जाए तो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है, क्योंकि हम टैबलेट के ऊपर भाई इसको चढ़ाएंगे पूरा, तो अगर वो फ्लेक्सिबल नहीं होगा तो भाई वो टूट जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो इसलिए उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए कि वो आराम से टैबलेट के ऊपर से पूरा लग पाए, इसको बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर प्लास्टिसाइजर्स का यूज़ करते हैं। और उसकी प्रोसेसिबिलिटी यानी कि जो हम पूरी प्रोसेस कर रहे हैं ये लगाने वाली, इसमें थोड़ा सा सुधार हो जाए और हमारी टैबलेट पर बहुत ही अच्छी तरीके से कोई भी फिल्म की coating चढ़ पाए। तो इन सब के लिए हम यहाँ पर जो है प्लास्टिसाइजर्स का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमारे यहाँ पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल हो गया, पीईजी बोल सकते हैं, फिर हमारा ग्लिसरॉल हो गया, फिर थैलेट ईस्टर्स हो गए, कैस्टर ऑयल हो गया, या हमारे यहाँ पर ट्राई एसिटीन हो गया। तो ये कुछ हमारे एग्जाम्पल्स हैं एज अ प्लास्टिसाइजर्स के, ठीक है। फिर हम यहाँ पर कुछ कलरेंट यूज़ करते हैं। तो कलरेंट भी हमारा सिंपल है कि भाई हमारी फिल्म कोटिंग है तो थोड़ा सा ये कलरफुल भी हो जाए और इसका अपीयरेंस जो है अच्छा हो जाए, तो इसलिए हम यहाँ पर यूज़ करते हैं कलरेंट, मतलब अपने कलर वाले जो सबस्टांस है उसको यहाँ यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल जैसे सनसेट येलो हो गया, और टार्टाजिन हो गया, एराइथ्रोसिन हो गया, और कुछ हमारे इनसॉल्युबल पिगमेंट्स वगैरह हो गए जो हमारे पानी वगैरह में सॉल्युबल ना हो। फिर जो हमारा कलरेंट है इसमें हमारा ओपेसिफायर्स भी आता है। तो ये हमारा इसका सिंपल काम क्या मैंने यहाँ लिखा नहीं है। तो जैसे मान लो हमारी जो टैबलेट्स वगैरह बनी तो इसको जो सनलाइट वगैरह या कोई भी लाइट वगैरह पड़ती है तो उससे ये प्रिवेंट करता है। कोई लाइट वगैरह आए तो हमारी टैबलेट एकदम ख़राब ना हो जाए, तो इस चीज़ें प्रिवेंट करने के लिए हमारे यहाँ ओपेसिफायर वगैरह भी चीज़ें यहाँ पर इस्तेमाल की जाती हैं। तो ये हमारे तीन चार चीज़ें थी। अब कुछ अगर मिसलिनियस एजेंट्स के बारे में पढ़े तो जैसे हमारा फ्लेवरिंग एजेंट्स हो गया, स्वीटनिंग एजेंट्स हो गया, तो ये हमारी टैबलेट को फ्लेवर पहुँचाते हैं, स्वीटनिंग पहुँचाती हैं। फिर हमारा कुछ सर्फेक्टेंट हो गए तो ये हमारी चीज़ें काम आती हैं। फिर कुछ एंटीऑक्सीडेंट हो गए, हमारे ऑक्सीडेशन से बचाएंगे। फिर हमारे कुछ एंटी माइक्रोबियल्स हो गए तो ये हमारी माइक्रोब से बचाएंगे। तो ये सब चीज़ें भी हम यहाँ पर जो अपनी फिल्म कोटिंग में यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हमारी टैबलेट जो है बहुत ज़्यादा सेफ हो जाए। क्योंकि हमारा पहला फंडा क्या था कि हम अपनी टैबलेट को एटमॉस्फेरिक कंडीशन से क्या करेंगे, यहाँ पर सेव करेंगे, तो भाई हमें ये काम तो करना ही पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों का भी हम यहाँ पर जो है यूज़ कर सकते हैं। तो देखा जाए तो ये हमारे कुछ चार पांच मेथड थे जो हमारे material use in film coating में यहाँ पर इस्तेमाल किए जाएंगे। तो अब हम बात करते हैं कि जो हमने ये मटेरियल देखे ये आखिर मतलब कैसे होने चाहिए, इनकी आइडियल प्रॉपर्टी क्या है। तो देखो सिंपल बात यह है कि जो भी हम मटेरियल लेंगे, यानी कि जो हमने यहाँ पर अपना फिल्म फॉर्मर या हमने यहाँ पॉलीमर लिया है, पॉलीमर या फिल्म फॉर्म हमारी एक ही बात है, और इसका सिंपल मतलब क्या है, जिसकी हम कोटिंग करेंगे अपने टैबलेट के ऊपर, तो वो हमारा सॉल्युबल होने चाहिए हमारे सॉल्वेंट के अंदर जो भी हमको चाहिए। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर आपको पॉलीमर यूज़ करना है सॉल्वेंट के साथ सॉल्यूशन बनाना पड़ेगा, तो सॉल्वेंट के साथ ये आपस में क्या होना चाहिए, डिजॉल्व होना चाहिए, तब ये हमारा जो है बढ़िया तरह से काम करता है। दूसरा हमारा इसकी सॉल्युबिलिटी भी हमारी मतलब जितनी हमको चाहिए उतनी होनी चाहिए, एलिगेंट प्रॉपर्टी होनी चाहिए, यानी कि देखने में अच्छा होना चाहिए, एकदम प्रॉपर होना चाहिए, और स्टेबल होना चाहिए हमारा हीट में, लाइट में, मॉइस्चर में, क्योंकि अगर इन चीज़ों में ख़राब हो जाएगी तो हमारी टैबलेट भी जो है ख़राब हो जाएगी। फिर हमारा कंपेटेबल होना चाहिए, इनर्ट और नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। इसका मतलब ये जो चीज़ें हैं इसके साथ कंपेटेबल हो। इनर्ट का मतलब क्या है कि हमारी टैबलेट पे कोई भी खराबी ना करे, और नॉन टॉक्सिक का मतलब थोड़ा भी मतलब हार्मफुल ना हो, क्योंकि इस बंदे को लोग इसको खाएंगे भी टैबलेट को, अगर ये हार्मफुल होगा, टॉक्सिक होगा, तो भाई बंदे को परेशानी होगी। तो ये सब चीज़ों का हमको याद रखना है। बाकी फॉर्म थिन फ्लेक्सिबल फिल्म, यानी कि जो हमारे ये जो भी पॉलीमर ले उसमें इतनी एबिलिटी हो कि वो इसके ऊपर फ्लेक्सिबल तरीके से एक फिल्म को जनरेट कर पाए। तो ये भी हमारी कुछ बातें थी जो मैंने यहाँ सिंपल आपको बता दी। और सिंगल हमारा स्टेज है तो भाई जो हमारी ये टैबलेट है इसके ऊपर डायरेक्टली हम इस तरह से इसको रब चढ़ा सकते हैं। तो ये हमारी यहाँ पर हो गई पॉलीमर फिल्म कोटिंग के बारे में। तो बस यही था। अब हमारी थर्ड आती है एंट्रिक कोटिंग। तो देखा जाए तो हमारा ये एक पार्ट है फिल्म कोटिंग का, लेकिन बस इसके अंदर क्या है कि जो हमारे यहाँ पॉलीमर था ये हमारे नॉन एंट्रिक वाले थे, लेकिन जो इसके अंदर हम यूज़ करेंगे वो हमारे एंट्रिक कोटिंग वाले होंगे, मतलब ऐसे सब्सटेंस होंगे जो हमारे स्टमक के अंदर जाके डिजॉल्व नहीं होंगे।
तो इसको मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ डेफिनेशन वगैरह में सिंपल फंडा क्या है कि यहाँ पर जो हम टैबलेट है उसके ऊपर हम ऐसी कवरिंग करते हैं जो वो क्या करती है कि वो हमारी सॉरी एंट्रिक पॉलीमर लेयर होती है और वो हमारी क्या करती है, हमारी टैबलेट को डिसइंटीग्रेशन होने से बचाती है कहाँ पर, एसिडिक एनवायरनमेंट में। तो वही वाला सिंपल फंडा कि हम क्या करेंगे, इस टैबलेट को अगर खाएंगे तो वो हमारे पेट में जाके या पीएच की जो एसिडिक पीएच होता है भाई हमारे स्टमक में, वहाँ जाके ये हमारा डिसइंटीग्रेट या डिजॉल्व नहीं होगा, वो हमारी टैबलेट आगे बढ़ जाएगी जैसी थी वैसे ही अनचेंज्ड, और वो हमारी क्या होगी, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुँच के और बेसिक मीडियम में जाके वहाँ जाके जो है डिजॉल्व होगी। तो ये इसका सिंपल सा फंडा होता है। तो अब हमको ये समझना है कि आखिर भाई इसके पीछे रीज़न क्या था कि आखिर हमको ये जरूरत क्यों पड़ी। तो देखो सिंपल सा यहाँ फंडा है कि मान लो कि अगर कोई हमारा ड्रग क्या है, एसिड लेवल ड्रग है, यानी कि ऐसा हमारा ड्रग है जो हमारा एसिडिक एनवायरनमेंट में ख़राब हो सकता है, तो भाई सिंपल सी बात है आपको दवा देनी है और वो दवा अगर हमारी पेट में जाके ख़राब ही हो जाएगी तो उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। तो उस दवा के ऊपर हम एंट्री coating करते हैं जिससे वो दवा हमारी पेट से न जाके हमारे इंटेस्टाइन के जरिए हमारे ब्लड में पहुँच जाए और हमारी बॉडी में जाके असर दिखाए। तो जो हमारे एसिड लेवल ड्रग्स होते हैं उसको हम क्या करते हैं, एंट्री coating के द्वारा देते हैं। जैसे हमारे कुछ एंजाइम्स हो गए या हमारे एंटीबायोटिक्स वगैरह हो गए, वो चीज़ है। फिर तीसरी दूसरी चीज़ कि मान लो कोई दवा हमारी ऐसी है वो पेट में जाके इरिटेशन कॉज करेगी, हमने खाई स्टमक में जाके इरिटेशन कॉज कर सकती है, भाई होती है ऐसी दवा, तो फिर इसको भी हम क्या करते हैं यहाँ पर कोटिंग करके हम इसको इंटेस्टाइन के द्वारा अपने अंदर पहुंचाते हैं। फिर हमारी कुछ ऐसी होती हैं जैसे मान लो हमको इंटेस्टाइन के अंदर ही जो है उसका असर चाहिए, जैसे मान लो इंटेस्टाइन के अंदर कोई खराबी हो गई या कोई बीमारी हो गई, अल्सर कुछ भी हो गया, तो हमें इंटेस्टाइन पे जाके उसका असर दिखाना है, तो हम ऐसी टैबलेट देंगे जो हमारी यहाँ पे जाके डिजॉल्व नहीं होगी, यहाँ इंटेस्टाइन पे होगी, इंटेस्टाइन को जाके ट्रीट करेंगे। जैसे हमारे कुछ इंटेस्टाइनल एंटीसेप्टिक्स हो गए। फिर हमको अगर डिलेड रिलीज कंपोनेंट चाहिए, यानी कि हमको ऐसी चीज़ चाहिए जो हमारी देर में जाके रिलीज हो, तो हम उसके ऊपर एंट्री coating करते हैं, क्योंकि भाई वो पेट में जाएगी, पेट में जाके रिलीज नहीं होगी, तो भाई धीरे धीरे वो स्टमक में यहाँ पहुंचेगी, इंटेस्टाइन में, वहाँ जाके रिलीज होगी। तो यहाँ पर क्या होगा, टाइम हमारा इंक्रीज हो गया उस दवा का रिलीज होने का, तो इसको हम बोलते हैं डिलेड रिलीज या फिर सस्टेंड रिलीज। तो इसके लिए हम जो है इस चीज़ का यूज़ करते हैं। तो ये सब हमारे कुछ रीजन थे जिसकी वजह से हम यहाँ पर इस चीज़ का यूज़ करते हैं। अब एग्जाम्पल समझो कि कौन कौन सी ऐसी कोटिंग यानी कौन कौन सा मटेरियल या पॉलीमर होगा जिसका हम यूज़ करेंगे इस कोटिंग के लिए। तो ठीक है, पहली बात ये हमारा पीएच सेंसिटिव पॉलीमर होगा, यानी कि ऐसा पीएच जो हमारा एसिडिक पीएच में इंसॉल्युबल होगा और बेसिक पीएच में क्या होगा, सॉल्युबल होगा। एग्जाम्पल जैसे हमारा हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज जो हमारा एचपीएमसी था उसके आगे हमने थैलेट और लगा लिया और ये हमारा बन गया एंट्री coating वाला। फिर हमारे यहाँ आता है पॉलीविनाइल एसीटेट थैलेट आता है। फिर हमारे यहाँ पर आता है एक्राइलेट पॉलीमर, जिसमें हमारे दो तरह के आते हैं, यूड्राजिड एल एंड यूड्राजिड एस। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं जिसको आपको याद रखना ही रखना होगा। तो यहाँ पर हमारी जो कोटिंग थी यानी कि types of coating में हमारे तीन पार्ट जो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब हमारा यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है, coating material वाला आता है। अब देखो मैं आपसे कहूँ कि हम यहाँ पर ये वाला पार्ट ऑलरेडी Cover कर चुके हैं तो आपको थोड़ा अजीब नहीं लगेगा, क्योंकि coating material क्या होते हैं, हमारे वो मटेरियल जो हम क्या करेंगे कोटिंग के लिए यूज़ करेंगे, यानी कि टैबलेट के सरफेस पे जो हम लेयर बना रहे हैं उसके लिए जो हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं वो हमारे coating material कहलाता है। अब देखा जाए तो देखो यहाँ तक जो भी मैंने आपको नोट्स दिखाए सभी के अंदर मैंने यहाँ पर क्या कर रखा है, रेड पेन से लाइन। तो यहाँ पर दे देख रहे होगा सेलेक हो गया, जैन हो गया, ये हमारा सीलेंट की तरह काम कर रहा है। सब कोटिंग में हमारा सुक्रोज हो गया, कैसिया हो गया, जेलेटिन हो गया, स्मूथिंग में हमारा शुगर हो गया, कैसिया जेलेटिन, पिगमेंट हो गया, कलरिंग वाले हमारे ये एजेंट्स हो गए। फिर यहाँ पर और भी जो हमारे एग्जाम्पल्स हैं, ये सभी के सभी हमारे coating material ही तो हैं। ये आपको दिख रहे होंगे एच पी एम सी, ये सारे के सारे हमारे coating material हैं। तो हमको कुछ अलग नहीं लिखना, जो आपने बस यहाँ पर याद रखा है वही आपको यहाँ एग्जाम्पल जो उठा के रख देने हैं। अब बात आती है इसको डिफाइन करने के लिए। जैसे मान लो अगर coating material वाला चैप्टर आपके लिए पाँच नंबर में या सात में आ गए तो आप कैसे करोगे? तो बस आपको ये याद होना चाहिए कि ये एग्जाम्पल आप जो यहाँ लिख रहे हो वो आप कहाँ प्रेजेंट है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपने डेफिनेशन लिख दी, सिंपल सा फंडा है कि भाई ऐसे मटेरियल जो हमारे coating में यूज़ हो रहे हैं वो हमारे coating material कहलाते हैं, सिंपल सी बात है। अब एग्जाम्पल जैसे मान लो शुगर हो गया या सेलेज हो गया, तो आपको ये पता होगा कि शुगर को हम यूज़ कर रहे थे शुगर coating में शुगर की लेयर बनाने के लिए, किसमें, शुगर coating के अंदर। सेलेक को हम यहाँ एज अ सीलेंट यूज़ कर रहे थे और सीलेंट में क्या काम कर रहा था कि भाई हमारा वाटर प्रूफिंग कर रहा था। फिर हमारे यहाँ पॉलीमर्स आ गए तो ये हम थिन लेयर बना रहे थे इसके द्वारा, किसमें, अपनी फिल्म coating के अंदर में। फिर हमारे कुछ एंट्रिक पॉलीमर्स हो गए, तो भाई इसको आप आराम से जो है डिफाइन कर सकते हो, बहुत ही आराम से, बस आपको पता होना चाहिए कैसे करना है, ठीक है। तो बस आपको ये याद होगा कि हमने ये कहाँ यूज़ की थी, जैसे वैक्स coating है हमने वही अपने पॉलिशिंग करने के लिए यूज़ की थी। तो इस तरह आप इसको आराम से जो है लिख सकते हो। तो ये हमारा होता है coating material. फिर हमारे यहाँ पर आता है formulation ऑफ coating composition, यानी कि जो हम एक कंप्लीट coating कर रहे हैं तो उसके अंदर कौन कौन से हमने मटेरियल का यूज़ किया, यानी कि एक composition पूरा आपको यहाँ पर कंप्लीट बताना है। तो देखो उसके लिए सिंपल क्या है, जैसे मैं आपको एग्जांपल बताऊं, हमने अभी फिल्म coating पढ़ी, तो फिल्म coating के अंदर हम कौन कौन से मटेरियल यूज़ कर रहे थे, हम पॉलीमर का यूज़ कर रहे थे, सॉल्वेंट्स का यूज़ कर रहे थे, प्लास्टिसाइजर्स का यूज़ कर रहे थे, कलरेंट। तो ये सब हमारे एक तरह से composition हो गए ना, हमको एक कंप्लीट coating करनी है। हमने शुगर coating पढ़ी, तो शुगर coating में हम क्या कर रहे थे, हमने सही अपना सब coating के लिए हमने अलग लिया है, सीलेंट के लिए अलग लिया है हमने, तो बाकी सब के लिए हमने अलग अलग वो लिए हैं अपने मटेरियल, और उन सबको मिला के हम एक बार में लिख देंगे तो हमारे composition हो जाएगा। तो ये भी हमारे टॉपिक बहुत ही ज़्यादा ईजी और सिंपल है, मतलब जो चीज़ हम पढ़ चुके हैं वही आपको यहाँ पर लिखनी है। तो मैंने यहाँ एग्जाम्पल दे दिया और एक लिख दिया कि these are completed all material which are used for a coating, यानी कि हम coating के लिए कोई एक पूरा यूज़ कर रहे हैं जो हम अपना प्रोसीजर, उसमें जो जो मटेरियल हमारे यूज़ हो रहे हैं वो हमारे एज अ composition यहाँ पर कहलाते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पर समझ गए होंगे। अब हमारे यहाँ पर टॉपिक आता है methods of coating. तो coating के लिए हम कौन कौन से मेथड का यहाँ यूज़ करते हैं, तो देखो दो मेथड तो आपको मैंने पहले ही बता दिए, शुगर coating और फिल्म coating. ये भी हमारे एक तरह से मेथड में ही गिने जाते हैं। अगर कहीं आपको ये लिखे मिल जाए methods of coating तो आप कंफ्यूज मत होना, ये भी हमारे एज अ मेथड की तरह वर्क करते हैं। बाकी हम और यहाँ पर अपनी जो coating के सॉरी यहाँ पर मेथड्स होंगे वो पढ़ेंगे, जैसे हमारा डिप coating हो गया, प्रेस coating हो गया, स्प्रे coating हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक coating हो गया, कंप्रेशन coating और वैक्यूम फिल्म coating. तो ये सब हमारे कुछ मेथड्स हैं जिसमें हमारा ये दोनों हम पढ़ लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ स्प्रे coating है जिसका हम आगे भी मतलब यूज़ वगैरह करने वाले हैं। स्प्रे के द्वारा ही आजकल जो है ज़्यादातर coating की जाती है। तो देखो डिप coating क्या होती है, तो देखो डिप coating में सिंपल क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ ऐसे।
तो लेट करो कि ये हमारा मतलब कोई भी एक है और इसके अंदर हमने क्या भर रखी है, अपने कोई भी कलर वगैरह या हमने यहाँ पर एक तरह से अपना coating सॉल्यूशन भर रखा है पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये हमारा coating सॉल्यूशन है। हमने टैबलेट ली, इस टैबलेट को हमने इसके अंदर पूरा का पूरा डिप कर दिया। अब जब पूरा डिप करेंगे तो भाई इसके चारों तरफ यहाँ पर जो कलर ये वाला लग जाएगा। थोड़ी देर डिप रहने देते, फिर हम इसको निकाल लेते हैं और ये हमारी पूरी coating के ऊपर क्या हो जाती है, यहाँ पर पूरी टैबलेट के ऊपर एक तरह से coating हो जाती है। फिर हम इसको यहाँ ड्राई करेंगे और हमारी जो है टैबलेट एकदम तैयार है। तो कितना सिंपल था हमारा डिप coating, बस आपको नाम याद होगा तो आप बड़े ही आराम से कर सकते हो। दूसरा हमारा ब्रश coating है, तो ब्रश coating में क्या हमारी टैबलेट है उसको हम ब्रश के द्वारा पूरी एक तरह से हमने कलर कर दिया, हमारी coating हो गई। तो ये हमारी ब्रश coating हो गया। स्प्रेइंग क्या होता है, ये थोड़ा सा मतलब हमारा इफेक्टिव है, यानी कि देखा जाए तो versatile, economical, fast coating process सबसे जल्दी से होता है, डिफरेंट टाइप सेज और मतलब अलग अलग तरह से हम इसको कर सकते हैं। करते किसकी मदद से हैं, अपने स्प्रे गन की मदद से। अब इसका एग्जांपल आप ऐसे समझो, आपने मूवीज़ में या वीडियोज़ में आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, जैसे मान लो दीवार है या कोई भी आपके बाइक का कोई चीज़ है या कुछ भी आप उस पर स्प्रे करते हैं, यानी कि वहाँ पर आपका इस तरह का एक सबस्टेंस होता है आपका कंटेंट, उसको आप स्प्रे के द्वारा क्या करते हैं, कोई भी कलर वगैरह करते हैं। इसी तरह की हमारी coating होती है, यानी कि हम क्या करते हैं अपनी स्प्रे गन वगैरह किसी से क्या करते हैं, यहाँ पर हम coating कर देते हैं और पूरी की पूरी चीज़ हमारी जो टैबलेट होती है वो हमारी कलरफुल हो जाती है। तो ये आपने देखा होगा मोस्टली जब आप बाइक पे या टार्जन पिक्चर तो सबने देखी है, तो टार्जन पिक्चर में जब वो ब्लू कलर देता है तो भाई वो जो गन का यूज़ करता है वो हमारी स्प्रे गन होती है। तो इस स्प्रे गन के द्वारा वो उस पर कलर लगाता है। सेम हमारी coating में होता है कि हम स्प्रे के द्वारा पूरी टैबलेट के ऊपर coating कर देते हैं, तो ये हमारी स्प्रेइंग कहलाती है, स्प्रे coating कहलाती है। फिर हमारे यहाँ इलेक्ट्रोस्टैटिक coating आती है, तो इसमें कुछ ज़्यादा मतलब सिंपल ऐसा नहीं है। तो जैसे मान लो हमारी टैबलेट है और यहाँ पे हमारा ये coating मटेरियल है, तो हमने यहाँ पे क्या किया, इस टैबलेट के ऊपर हमने अपना इलेक्ट्रोस्टैटिक पूरा का पूरा फोर्स जनरेट किया और इसकी वजह से यहाँ पर हमारा कोई सा भी जो है चार्ज डेवलप हो जाएगा। लेट करो हमारे यहाँ पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया, तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कि जो हम यहाँ पर अपना coating material यूज़ करेंगे ये हम नेगेटिव चार्ज वाला कर लेंगे और फिर हम जो है इस coating मटेरियल को इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो हमारी बहुत ही आराम से क्या हो जाएगी, इसके पूरे के ऊपर क्या हो जाएगी, हमारी coating हो जाएगी। तो ये हमारा यहाँ पर कहलाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक coating वाला। फिर हमारे यहाँ पर आता है कंप्रेसिंग coating वाला। तो कंप्रेशन coating भी आप देखा जाए तो ज़्यादा हार्ड नहीं, जैसे आप सिंपल समझो आ, हमारी ये कंप्रेशन मशीन है, आ, इस तरह यहाँ पर हमारा ये लोअर पंच है, जहाँ हमारा ऊपर वाला पंच है और इसके अंदर हमारा सारा सामान बढ़ेगा, अपर पंच लोअर पंच, ये हमारी डाई हो गई। तो हमारी जो टैबलेट है वो मान लो ये है, तो हमने इस टैबलेट को यहाँ पहले रख दिया, बनी बनाई छोटी सी टैबलेट। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम भरेंगे ऊपर से coating वाला मटेरियल। तो हमने इसके ऊपर coating वाला अपना मटेरियल भरा और फिर हमने इसको कंप्रेस कर दिया, यानी कि हमारी अंदर जो है वो टैबलेट कोर हो गया एक्चुअल वाली दवा, और ऊपर से हमने अपना coating मटेरियल रखे उसको भी हमने कंप्रेस कर दिया। तो ये भी एक तरह से मतलब इतना ज़्यादा मतलब आजकल यूज़ नहीं होता है ज़्यादा, लेकिन ये भी हमारा एक इफेक्टिव तरीका है, यानी कि यहाँ हमने टैबलेट की और जो हमारा coating मटेरियल उसको दोनों को ही हमने यहाँ पर जो है कंप्रेस कर दिया और कंप्रेस करके हमारी एक यहाँ पूरी की पूरी टैबलेट तैयार हो जाती है। तो ये हमारी होती है कंप्रेशन coating कहलाती है। फिर यहाँ पर हमारी आती है वैक्यूम फिल्म coating. तो इसके अंदर क्या होता है, जैसे मान लो ये हमने एक पेन, हमारा कुछ भी पेन वगैरह यानी कि खाली जगह है, इसके अंदर हमने वैक्यूम तैयार कर दिया। अब वैक्यूम करके हमने क्या किया, यहाँ पर हमने अपनी टैबलेट रखी और वैक्यूम के द्वारा जितना भी इसके अंदर मॉइस्चर वगैरह था वो हमने सब निकाल दिया। और ये जो हमारी यहाँ ये जो आपको दिख रही होगी, ये जो इसकी पेन होगा, ये हमारा होगा हीटेड वाला पेन, यानी कि इसके अंदर हमारा पानी भरा होगा और जब हम इसको गर्म करेंगे तो भाई इसके अंदर हीट जाएगी और हीट जाएगी तो यहाँ ड्राइंग होगी और ऊपर से हम यहाँ अप्लाई कर देते हैं अपना स्प्रे, तो इसके ऊपर हमारी अच्छे से कलर हो जाती है और ड्राइंग की वजह से हमारे यहाँ एवापोरेशन के द्वारा हमारे जितने भी पानी होता है वो हमारा निकल जाता है। तो यहाँ पर हमारी इफेक्टिव एकदम मतलब अच्छी खासी हमारे यहाँ ड्राइंग मिल जाती है और अच्छे तरह से हमारी यहाँ पर क्या हो जाती है, कोटिंग हो जाती है, क्योंकि यहाँ बिल्कुल भी पानी का मॉइस्चर वगैरह नहीं बचता है। तो ये हमारी यहाँ पर कहलाती है वैक्यूम फिल्म कोटिंग। तो यही सब हमारे कुछ मेथड्स थे, ज़्यादा मतलब ऐसे नहीं थे, सिंपल ही थे हमारे। बस आपको अगर नाम याद हो जाएंगे किसमें क्या हो रहा है तो आप आराम से कर सकते हो। बाकी यहाँ ये तीन चार पाँच मैंने टिक लगाए हैं, इनको आप बहुत ही ज़्यादा फोकस और अच्छे से देख लेना, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। अब बारी हमारी यहाँ पर आते हैं इक्विपमेंट एम्प्लॉयड इन कोटिंग, यानी कि जो हम अपनी कोटिंग वगैरह कर रहे हैं तो अब इसके लिए हमें कौन-कौन से इक्विपमेंट का यहाँ पर यूज़ करना है। तो देखा जाए तो बेसिकली हमारे यहाँ तीन तरह के इक्विपमेंट है। पहला हमारे यहाँ पर आता है स्टैंडर्ड कोटिंग पेन, जिसको हम कन्वेंशनल मेथड या कन्वेंशनल सिस्टम बोलते हैं। दूसरा हमारे यहाँ पर आता है परफोरेटेड कोटिंग पेन और थर्ड हमारा यहाँ पर आता है फ्लूडाइड बेड कोटर, जिसको हम एयर सस्पेंशन वाला भी सिस्टम बोलते हैं। अब समझते जाओ कैसे क्या होता है। तो देखो पहला हमारा जो स्टैंडर्ड कोटिंग पेन है उसका मैं आपको डायरेक्टली डायग्राम से समझाता हूँ। तो देखो यहाँ आपको डायग्राम दिख रहा होगा, तो इस तरह का हमारा एक पेन होता है और ये हमारा मेटल का पेन होता है और यहाँ पर हमारे दो आपको दिख रहे होंगे इस तरह के हमारे पाइप होते हैं, आप पाइप समझ लो सिंपल। तो ये जो है इसके द्वारा हमारी जो एयर होती है, हॉट एयर, यहाँ पर थोड़ी सी गर्म हवा, वो हमारे इसके अंदर पास की जाती है। और ये हमारी ये जो हवा भाई कहीं से तो निकलेगी, तो ये वाली चीज़ है एग्जॉस्ट बोलते हैं इससे। मतलब आपने देखा होगा ना घर वगैरह में भाई एग्जॉस्ट लगवा लो, एग्जॉस्टेड लगवा लो, यानी कि आपका वो पंखा जो आपके घर की हवा को बाहर निकालेगा। सेम यहाँ पर है कि हमारे यहाँ पर जो हवा इसके अंदर आ रही है तो भाई कहीं से हवा वापस निकलेगी, तो वो हमारी एग्जॉस्ट के द्वारा हवा वापस निकलती है। और यहीं पर हमारी प्रेजेंट होती है, इसी के पास हमारे प्रेजेंट होती है स्प्रे गन, वो आपको आगे दिखेगी। तो अब यहाँ पर होता क्या है, देखो सिंपल सी बात है, हमारा ये जो चीज़ है ये हमारी कहलाती है टैबलेट बेड कहलाती है और ये हमारी इस तरह से जो है रोटेट होती है, ठीक है। यानी कि इस तरह से हमारी रोटेट होती है। जैसे आपने वो देखे होंगे ग्लव, ग्लोब होते हैं, यानी कि जो हमारे नक्शे वगैरह होते हैं बड़े बड़े, उसको आप इस तरह रोटेट करते हैं, मूवी वगैरह में देखा होगा, उसी तरह ये हमारी रोटेट होती रहती है। फ़र्क क्या होता है वो हमारे इक्वल देखेंगे, यहाँ पर ये हमारे 40 डिग्री के एंगल पे मिलते हैं। अब 40 डिग्री के एंगल पे क्यों होते हैं, इसका सिंपल फंडा होता है कि अगर हम इसको रोटेट करेंगे हमारी टैबलेट ऊपर जाएंगी और ऊपर यहाँ पे जाएंगी तो भाई हमारा लगेगा ग्रेविटेशनल फोर्स और ये हमारा फिर से यहाँ नीचे आ जाएंगी, नीचे आई हमारा ये रोटेट कराइए हमारी टैबलेट फिर जाएगी। तो इस तरह हमारी यहाँ पर मिक्सिंग भी होती रहती है। और मिक्सिंग क्यों चाहिए, क्योंकि यहाँ से हम स्प्रे करते हैं तो भाई हमारी हर एक टैबलेट पर आराम से जो है स्प्रे हो जाए। अगर ये घूमेगा ही नहीं, मिक्स ही नहीं होगा, तो एक ही टैबलेट के ऊपर बार बार कोटिंग होती जाएगी और बाकी की टैबलेट हमारी ऐसी रह जाएंगी। तो इसलिए हमारा ये रोटेशन और ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है बनाया गया है।
और ये लगभग हमारा 8 से 60 इंची तक डायग्राम में, अ, डायमीटर में हो सकता है, यानी कि ये हमारा वाइड इतना हो सकता है, ठीक है। तो ये आप चीज़ समझ गए, आप सिंपल समझो होता क्या है। तो हम अपने इसके टैबलेट बेड के ऊपर हम ऊपर से ही जो है यहाँ पे टैबलेट्स अपने इंट्रोड्यूस कर देंगे, इसके अंदर रख देते हैं। देन हम यहाँ पर ये सब अपने सेट कर देते हैं, फिर हम इसको लगा देते हैं चालू। तो यहाँ से हमारा क्या होता है, स्प्रे गन क्या करेगा, वो इसके ऊपर मतलब अपना स्प्रे करेगा। या कई बार आपको मैं होगा तो मैं यहाँ पर एक वीडियो अटैच कर दूंगा, तो उसमें क्या होगा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो वीडियो में क्या होगा, ये स्प्रे बाहर से मतलब इनके ऊपर टैबलेट के ऊपर स्प्रे हो जाएगा और ये जो हवा है ये गर्म हवा यहाँ पर आएगी, जिससे उसकी ड्राइंग भी होती जाए, क्योंकि भाई सूखना भी ज़रूरी है साथ के साथ, वरना आपस में टैबलेट चिपक जाएंगी। तो यहाँ पर स्प्रे होता रहता है, साथ के साथ ये ड्राई करता रहता है और जो बची हुई एयर है वो हमारी इसके द्वारा बाहर निकलती रहती है। तो ये इतनी सिंपल सी, मतलब कोई ज़्यादा वैसा नहीं है, सिंपल सा प्रोसेस होता है इसके अंदर आपको। और इसीलिए इसको जो हम स्टैंडर्ड कोटिंग मतलब पेन बोलते हैं, या इसको हम कन्वेंशनल मेथड बोल सकते हैं, यानी कि कन्वेंस कर रहा है ये हमको ईजी है। तो यही सब इसकी कुछ बातें हैं। अब देखा जाए तो ये हमारा फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड है। पहला हमारे यहाँ पर आता है पेलीग्रीनी पेन सिस्टम, जिसको हम वेफल पेन सिस्टम बोलते हैं। दूसरा हमारे यहाँ इमर्सन, अ, स्वार्ड सिस्टम है, और तीसरा हमारे यहाँ पर आता है इमर्सन ट्यूब सिस्टम। अब देखो जो पहला वाला हमारा है, इसमें क्या होता है, हमारे कुछ बेफल्स प्रेजेंट होते हैं, कुछ हमारे डिफ्यूजर। इनका काम क्या होता है, ये मतलब बेफल्स वगैरह आपने देखे होंगे, ये बीच में मिक्सिंग के अच्छे काम आते हैं और हमारे पार्टिकल को अच्छे से इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। डिफ्यूज़ का मतलब ये पूरे में डिफ्यूज़ करना। अब यहाँ पर एक तरह से ये क्या होते हैं, तो इसका डायग्राम वगैरह मुझे नहीं मिला, थोड़ा वैसा था। तो यहाँ पर क्या होगा कि जैसे मान लो ये हमारे यहाँ से हवा या स्प्रे निकला, तो स्प्रे हमारा ये क्या करेगा, डिफ्यूज़र पूरे के पूरे टैबलेट बेड पे यहाँ से लेके और यहाँ तक जो हमारा पूरा टैबलेट बेड है इसके ऊपर अच्छे से क्या करेगा, जो भी हमारा स्प्रे वगैरह होगा उसको इंट्रोड्यूस कराएगा। तो इससे हमारी जो एफिशिएंसी है, यानी कि जो हमारी स्प्रे कोटिंग एफिशिएंसी है वो हमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि हमारे पूरे के पूरे टैबलेट बेड पे जो है कोटिंग वगैरह हमारे डिफ्यूज़ हो जाते हैं बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर हमारी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है हमारे टैबलेट के, और इंप्रूव ड्राइंग एफिशिएंसी, हमारे जो एयर है वो हमारी पूरे के पूरे टैबलेट बेड पे पड़ती है, तो हमारी ड्राइंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हो जाती है। तो ये हमारा कहलाता है पेलीग्रीनी पेन वाला सिस्टम। सेकंड हमारा यहाँ पर आता है इमर्सन स्वर्ड सिस्टम। अब इसमें क्या होता है, तो देखो यहाँ पर आपको जो दिख रहा होगा, जो मैंने वहाँ आपको पाइप दिखाए थे वो हमारे यहाँ कुछ इस तरह से होता है, और ये जो हमारी होती है इसको हम बोलते हैं परफोरेटेड स्वॉर्ड, यानी कि एक तरह से तलवार जैसे आप यहाँ को समझ लो। तो इसमें होता क्या है, देखो यहाँ पर आपको ये दिख रहे होगे, ये इस तरह से हमारा थोड़ा सा इस तरह से चौड़ा होता है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो अब इससे क्या होता है कि यहाँ पे हमारे जो स्प्रे नोजल है, यानी कि जिससे हम स्प्रे करेंगे अपने coating material को, वो भी हमारी यहाँ प्रेजेंट होती है, और जो हमारी हवा है गर्म वो भी हमारी यहाँ से आएगी। तो यहाँ से हमारा स्प्रे जो है वो इन टैबलेट के ऊपर गिरता जाता है, और यहाँ से जो गर्म हवा है वो हमारी यहाँ पर इनके ऊपर आती जाती है। तो हमारी यहाँ पर ड्राइंग भी होगी साथ में और हमारी कोटिंग भी होगी साथ में, और जो बची हुई हवा है वो हमारी इस तरह से वापस यहाँ जाने के बाद, और ये आपको दिख रहा होगा यहाँ से जाके हमारी यहाँ से एग्जॉस्ट हो जाती है। तो इस तरह से ये वाला हमारा बहुत ही सिंपल तरीके से काम करता है। बाकी मैंने यहाँ लिख दिया जो इसके बाद है, ठीक है। तो इसको हम इमर्सन ट्यूब भी यहाँ पर एक तरह से बोल देते हैं, और ये हमारा टैबलेट बेड है, यहाँ टैबलेट है, और ये हमारा इस तरह से रोटेट होगा, सिंपल सा फंडा है। थर्ड हमारा यहाँ पर होता है इमर्सन ट्यूब सिस्टम। अब इसके अंदर क्या होता है, तो देखो यहाँ पर आप पे दिख रहा होगा ये कुछ इस तरह की चीज़ है।
तो लगभग वैसे तो सारा कुछ सेम ही है, बस यहाँ पर आपको ये पाइप और इसका मतलब स्ट्रक्चर डायग्राम आपको अलग दिख रहे होंगे, बाकी कॉमन वाला मैंने आपको दिखा दिया, उसी तरह सब है। यहाँ पर इधर हमारा ये एटमाइजर एयर है, एयर थोड़ा मतलब टूट के बिखर के चारों तरफ जाएगी। स्प्रे नोजल है, यहाँ पे हमारी जो स्प्रे होती रहेगी टैबलेट के ऊपर, और ये हमारा टैबलेट बेड है, और जो हमारी बाकी हो जाएगी ड्राइंग हो जाएगी, तो बचा हुआ हमारा जो है यहाँ से वापस हमारी एग्जॉस्ट हो जाती है इस वाले से, ठीक है। यहाँ से हमारी अंदर आ रही है और यहाँ से हमारी बाहर आ रही है। तो देखा जाए तो बाकी तो हमारा लगभग सेम है, यही हमारे छोटे मोटे काम यहाँ पर जो है होते रहते हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया इमर्सन ट्यूब सिस्टम वाला। तो पहला हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया हमारा स्टैंडर्ड कोटिंग पेन। सेकंड हमारा यहाँ पर आता है परफोरेटेड पेन सिस्टम। अब इसमें क्या होता है, तो देखो मैं आपको एक वैसे इसके भी हमारे जो है यहाँ पे चार टाइप से हमारा एसीला coater system, dry coat, coater pan, high coater system और ग्लैड कोटर। लेकिन इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जैसे आपको ये दिख रहा होगा पूरा का पूरा पेन, तो इस पेन में क्या होता है कि ये हमारी परफोरेटेड बॉल है, जैसे वो हमारा मेटल का था वो हमारा वो हमारा बंद था, लेकिन यहाँ पर जो आपको दिख रहे होंगे ये हमारी होती है परफोरेटेड। परफोरेटेड का मतलब होता है छेद वाली चीज़। जैसे मैं आपको दिखाऊं तो ये हमारा प्लेन पेज है और मैं यहीं अगर परफोरेट की बात करूँ तो यहाँ पर अगर मैं इसमें दो चार छेद बना दूँ तो ये आपको दिख रहा होगा ये हमारा परफोरेटेड है, यानी कि यहाँ से हमारी हवा जो है आर पार हो जाएगी, यानी कि जाली समझ लो आप, एक तरह से जाली वाला सीन है। तो जो हमारे ये परफोरेटेड पेन पेन सिस्टम है, इसमें आपको साफ साफ दिख रहा होगा परफोरेटेड वर्ड। तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर हम एक तरह से हवा देखो पास करेंगे और यहाँ पर हमारी इन टैबलेट के ऊपर लगेगी और यहाँ से हमारी ये निकल जाती है, क्योंकि टैबलेट हमारी यहाँ पार नहीं होगी, वो छेद हमारे इतने बड़े नहीं होते कि टैबलेट पार हो जाए, लेकिन हमारी एयर वगैरह जो है वो यहाँ से आराम से निकल जाती है और इधर से हम स्प्रे करते रहते हैं। तो ये हमारा लगभग परफोरेटेड पेन सिस्टम वाला सिंपल सा फंडा होता है और ये भी हमारा इस तरह रोटेट करता है। और इसमें हमारे फर्दर जो है यहाँ पर ये हमारी शुगर कोटिंग और फिल्म कोटिंग दोनों के लिए यूजफुल है। और इसमें हमारे चार टाइप्स आते हैं। पहला हमारा है एसीला कोटा सिस्टम, दूसरा हमारा है ड्राई कोटर पेन, तीसरा हमारा हाई कोटर सिस्टम या पेन, और चौथा हमारा है ग्लैड कोटर। एक एक करके समझो क्या होता है। देखो पहला हमारे यहाँ आपको दिख रहा होगा एसीला कोटा सिस्टम। इसमें क्या होता है कि ये हमारा पूरा का पूरा इस तरह का एक पेन है और यहाँ हमारी ये परफोरेटेड चीज़ें हैं, ये हमारी स्प्रे गन लगी हुई है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, अपनी एयर को इनलेट करेंगे और यहाँ पर हम क्या कर देंगे, अपना जो भी मिक्सिंग ब्लेड, सॉरी यहाँ पर हम वो लगा देते हैं अपना टैबलेट बेड, और इस टैबलेट बेड में हम क्या करते हैं, अपनी टैबलेट को इंट्रोड्यूस कर देंगे। और यहाँ पर हमारा होता है स्प्रे गन, जिसमें हम भाई अपना coating material जो है भर देंगे। और यहाँ पर हमारे ये कुछ ब्लेड्स लगे होते हैं। ब्लेड्स क्यों होते हैं, क्योंकि ये इसको मिक्सिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और रोटेशन सबकी इस तरह ही होगी, सबकी रोटेशन जो होगी हमारी क्लॉकवाइज ही रोटेशन आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम स्प्रे गन चालू करेंगे, हमने टैबलेट रख दी, यहाँ से हमारी एयर इनलेट होगी और यहाँ से हमारे जो एग्जॉस्ट एयर है वो हमारी यहाँ से बाहर निकलती जाती है। तो इतना सा सिंपल हमारा फंडा, आप चाहो तो इसको स्टेप वाइज वैसे भी लिख सकते हो और जो मतलब डिफरेंस दो चार बातें वो मैंने यहाँ पर आपके लिए लिख दी हैं। सेकंड हमारा यहाँ पर आता है ड्राई कोटर पेन सिस्टम। तो ये हमारा कुछ इस तरह का देखने में होता है और यहाँ पर हमारी ये जो चीज़ें हैं ये हमारी जो है परफोरेटेड होती हैं। अब इसमें क्या होता है कि इसमें जो हम हवा पार करते हैं वो हम इनके द्वारा यहाँ पर जो है इंट्रोड्यूस करते हैं। तो हवा हमारी यहाँ से आएगी इसके द्वारा, सबके द्वारा, और ये आपको दिख रहा होगा ये हमारा बैक साइड प्रेजेंट होता है और इससे क्या होता है, ये हमारा एक्सहोस्ट होता है।
यानी कि जो अब हमारी गर्म हवा होगी वो हमारा इसके द्वारा जो है बाहर निकल जाती है। और ये हमारा स्प्रे होता है, ये हमारा आगे साइड पे होता है, ये हमारा टैबलेट के ऊपर स्प्रे करेगा, टैबलेट को Cover, कलर करेगा, सॉरी कोटिंग करेगा। और ये हमारे टैबलेट्स प्रेजेंट है, ये हमारा टैबलेट बेड है पूरा, ये हमारे परफोरेटेड रिप्स हैं। तो ये रिप्स के द्वारा हमारी क्या होगी, जो हॉट एयर होती है वो हमारी इंट्रोड्यूस होगी और वो जब अंदर आती है तो वो इन टैबलेट को सुखाएगी और ये हमारी स्प्रे उसको कलर करेगी, कोटिंग करेगी और जो बची हुई एयर होगी एग्जिट वो हमारी इसके द्वारा निकल जाती है, हमारा बैक साइड पर प्रेजेंट होता है। तो ये हमारा है ड्राई कोटर पेन सिस्टम, यानी कि ड्राई वगैरह करने के लिए नाम बस अलग अलग है, आपको नाम और डायग्राम याद रखने हैं, सिंपल क्या होता है कैसे होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपकी बाकी यहाँ पे लिख दी हैं। अब हमारा थर्ड यहाँ पर आता है हाई कोटर सिस्टम वाला सिस्टम। तो यहाँ देखो आप सिंपल क्लियर हो जाने दो। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा हाई क्वार्टर सिस्टम। अब इसमें क्या होता है देखो, यहाँ पर ये दिख रहा होगा आपको एयर इनलेट वाला, ये आपको दिख रहा होगा एयर आउटलेट वाला, और इस तरह का हमारे ये पूजा बीच का चीज़ होती है। यहाँ पे ये ओपन करने वाला देखो आपको दिख जाएगा, इस तरह ओपन करो और ये हमारे यहाँ पर स्प्रे प्रेजेंट होते हैं दो, और ये हमारा टैबलेट बेड है और टैबलेट बेड के ऊपर हम यहाँ पे क्या करते हैं, अपनी टैबलेट वगैरह को इंट्रोड्यूस कर देंगे। देन हम इसको चालू करेंगे, यहाँ से हमारी जो हवा होगी थोड़ी सी हीट गर्म हवा वो हमारी यहाँ से अंदर आती है, यहाँ से हमारी स्प्रे होगी टैबलेट के ऊपर और ये गर्म हवा उसको क्या करेगी, उसको सुखाएगी भाई, ड्राई करेगी। और उसके बाद जो हमारी हवा है वो यहाँ पर ये हमारी परफोरेटेड होती है, तो ये हवा हमारी यहाँ आएगी अंदर और यहाँ से होते हुए इधर से जाते हुए हमारी ये क्या होगी, इसके द्वारा हमारी बाहर चली जाएगी। तो सिंपल है, अगर आपको ये डायग्राम याद हो गया, एक दो बार आप बना के देख लेना तो सारी की सारी कहानी आपकी आंखों के सामने, बस आपको डायग्राम आना चाहिए और बाकी सब सिंपल है। हवा आई भाई, यहाँ स्प्रे हो रहा है, टैबलेट यहाँ रखी हुई है, टैबलेट पे कलर हो रहा है, कोटिंग हो रही है, फिर हमारे यहाँ से ये कलर यहाँ बाहर निकल रहा है, तो सारा ही चीज़ हमारी है। और ये रोटेट हमारा होता रहता है इस तरह से। ये आपको रोटेशन का मैंने साइन भी लगा दिया है, तो ये हमारा इस तरह से यहाँ पे क्या है, रोटेट भी होता रहता है, ठीक है। तो ये सब हमारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। फिर हमारा जो लास्ट है वो हमारे यहाँ पर आता है ग्लैड कोटर। तो ये भी हमारा इसी तरह होता है, लेकिन यहाँ डायग्राम मतलब ये थोड़ा वैसा था तो इसका डायग्राम यहाँ पर नहीं है, आप चाहो तो गूगल वगैरह पे देख सकते हो। चलिए तो अब हम देखते हैं अपना थर्ड हमारे यहाँ पर आता है फ्लूडाइड बेड कोटर। तो देखो इसको अगर याद करना है आपको तो हमने थर्ड सेम में सॉरी इंजीनियरिंग में हमने पढ़ा था अपना फ्लूडाइड बेड ड्रायर के बारे में। तो सेम उसी तरह का फंडा हमारे यहाँ पर काम आता है। अब इसमें होता क्या है तो देखो मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, जैसे बचपन में हम एक खेल खेलते थे तो हमारी क्या होती थी, इस तरह की एक हमारी मतलब पाइप थी और यहाँ पर हमारी इस तरह की ये कटोरी होती थी, ठीक है, इस तरह हमारी ये कटोरी होती थी। अब यहाँ पर हम क्या करते थे, इसमें हमारी बॉल आ जाती थी, बॉल आती थी, यहाँ से हम हवा मारते थे और हम जितनी तेज़ हवा मारते थे बॉल हमारी यहाँ पर हवा में अटकी रहती थी। ये वाला खेल हमने तो खेला, पता नहीं कितने लोगों ने खेला होगा। सेम फंडा हमारे यहाँ पर लगता है फ्लूडाइड बेड कोटर में। अब इसमें होता क्या है, देखो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें दिख रही होंगी। अब देखो यहाँ पर हमारा क्या होता है, यहाँ से हम हवा पार करते हैं अपनी, कौन सी, ठंडी वाली हवा। इस तरह से ये हमारे यहाँ पर परफोरेटेड वाली हमारा बेड लगा होता है और इसके अंदर हम अपनी टैबलेट वगैरह को इंट्रोड्यूस कर देते हैं। अब होता क्या है, नीचे से हम यहाँ पर गर्म हवा पार करते हैं और गर्म हवा जब करेंगे तो हमारी जो टैबलेट्स होगी वो हमारी थोड़ी देर के लिए क्या होती है, हवा में लटक जाती है। और जब टैबलेट हमारी हवा में जाती है तो भाई रोटेट भी, घूमती भी भाई हवा में इधर उधर गिरने की नीचे कोशिश करेगी और उसी टाइम पर हम उसके ऊपर क्या करते हैं, यहाँ से स्प्रे कर देते हैं। और वो स्प्रे क्या करेगी, उस टैबलेट को कलर कर देगी, यानी कि कोटिंग हो जाएगी वहाँ उस टैबलेट के ऊपर, और फिर वो नीचे गिरेगी, फिर वो ऊपर जाएगी, फिर नीचे, यानी कि टैबलेट तो हमारी ये बॉल थी हमारी, जैसे ही हमारी हवा का प्रेशर कम हुआ हमारी बॉल नीचे, हवा का प्रेशर ज़्यादा हमारी बॉल ऊपर, तो ये चीज़ हमारी यहाँ पर जो है चलती रहती है। तो इसी तरह हमारी जो टैबलेट होती है वो भी हमारी ऊपर नीचे होती रहती है, और यहाँ पर हमारी जो स्प्रे है वो उसके ऊपर coating material को भेजता रहता है, और धीरे धीरे हमारी जो टैबलेट है वो हमारी एकदम परफेक्ट तरीके से कोट हो जाती है। तो सेम हमारे यहाँ फंडा उसी की तरह काम आता है। अब यहाँ पर जो ये नोज़ल आपको दिख रहे होंगे, ये हमारा स्प्रे नोज़ल है, यही हमारा coating करता है। तो देखो ये यहाँ पे आपको दो तीन तरह से मिलेगा, एक आपको या तो यहाँ पे मिल जाएगा, आपके बॉटम पे मिलेगा, या आपको यहाँ कई जगह पे ये ऊपर मिल जाएगा इस तरह से, या आपको कहीं जगह पे ये मिडिल में मिल जाएगा। तो ये कहीं भी मतलब दो तीन तरह के हमारे आते हैं इसी के अंदर, तो वो आपको अलग अलग तरह से मतलब इंस्टॉल मिल जाएगा, लेकिन सबका जो फिनोमेना मैकेनिज्म है वो हमारा सेम होगा। हमारे यहाँ से नीचे से गर्म हवा आएगी, टैबलेट हमारे ऊपर हवा में उड़ेगी, और ये हमारी स्प्रे उसके ऊपर coating करेगा, चारों तरफ से हमारी हवा में रहेगी तो coating अच्छे से हो जाएगी। देन हमारी जो हवा है वो हमारी ऊपर से बाहर निकल जाएगी और coating वाला हमारा सिस्टम हो जाएगा। ये हमारा coating चैम्बर है। इतना सा सिंपल था इसमें फंडा होता है, ठीक है। बाकी ये सिस्टम भी हमारा फर्दर दो पार्ट्स में जाता है, एक हमारा हाई प्रेशर एयरलेस सिस्टम और दूसरा हमारा low pressure air atomise system. अब ये क्या है, तो देखो इतना इसमें कोई वैसा काम नहीं है। पहला हमारा हाई प्रेशर एयरलेस सिस्टम में क्या होता है कि जो हमारा लिक्विड होता है, एक्चुअल में हमारे जो coating material वगैरह वो हमारे लिक्विड फॉर्म में है, तो लिक्विड हमारा होगा वो हाई प्रेशर के द्वारा, लगभग इतने प्रेशर के द्वारा हमारा अंदर भेजा जाता है यहाँ पर स्मॉल ऑरिफिस के द्वारा, यानी कि जो हमारा छेद होगा वो हमारे यहाँ पर छोटा होता है, यानी कि लगभग 0.009 इंच से 0.020 इंच तक होगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा, देखो आप कभी लिक्विड लोगे और लिक्विड को आप जितनी पतली तरह से भेजोगे वो हमारे एक तरह से उसके ड्रॉपलेट जो होंगे वो बहुत ज़्यादा छोटे छोटे होते हैं। तो वही सेम फंडा होगा कि हमारे जो स्प्रे हो जाएगी वो हमारी फाइनली डिवाइडेड स्प्रे हो जाएगी, यानी कि बहुत ही पतली, जितनी हमको चाहिए किसी को स्प्रे करने के लिए, हमको एक तरह से गैस फॉर्म में चाहिए स्प्रे करने के लिए, तो उतना वो यहाँ पर काम हो जाता है। तो यहाँ पर हमारी एयरलेस है, यानी कि हमने यहाँ हवा का यूज़ नहीं किया, और जो हमारा प्रेशर था वो हमारा यहाँ पर थोड़ा सा हाई था, क्योंकि प्रेशर हाई होगा तभी वो चीज़ हमारी इस तरह से जाएगी। तो ये हमारा पहला कहलाता है high pressure airless system. Second हमारा यहाँ पर होता है low pressure air atomise system. तो इसमें क्या होता है कि इसमें हमारा जो प्रेशर होता है वो हमारा कम होता है। कैसे, देखो यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ से जो हम लिक्विड अपने छोड़ रहे हैं वो उनका प्रेशर थोड़ा सा कम है, लेकिन यहाँ पर हम और दूसरा काम क्या करते हैं कि यहाँ पर हम अपनी एयर की सप्लाई देते हैं। ये आपको दिख रही होगी एटमाइड एयर सप्लाई, तो वो क्या करेगी, वो इस लिक्विड के ऊपर जाके टकराएगी, और जैसे ही हमारी एयर यहाँ पर टकराती है जो हमारा लिक्विड होता है वो हमारा उसके जो एक तरह से एटमाइड हो जाए, यानी कि टूट जाता है, और टूट के वो छोटे छोटे पार्ट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। और बस हमको स्प्रे के लिए क्या चाहिए, हमको स्प्रे के लिए चाहिए भाई अपने फाइनली डिवाइडेड स्प्रे, यानी कि फाइनली छोटे छोटे पार्टिकल चाहिए, फाइन पाउडर की तरह हमको छोटा छोटा जहाँ स्प्रे चाहिए जिससे वो coating जो है बहुत ही अच्छे और एफिशिएंट हो पाए। तो इसी तरह हम दोनों में करते हैं। यहाँ पे हमारा हाई प्रेशर की वजह से पतला हो जाता है, और यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एयर का अलग से प्रेशर यहाँ पे लगा देते हैं, low pressure of air contact the, और जैसे ही हमारी एयर उस, लिक्विड के ऊपर लगती है वो हमारा फिर से छोटे छोटे पार्ट्स में होके हमारा फाइनली डिवाइडेड स्प्रे तैयार हो जाती है। और इसी तरह हमारी ये दोनों चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं। ये एयरलेस क्यों? क्योंकि हमने यहाँ एयर का यूज़ नहीं किया, और ये एयर एटमाइज क्यों? क्योंकि हमने एयर का यूज़ किया और एयर ने इस लिक्विड को एटमाइज यानी कि तोड़कर उसको बिखेर कर उसको फाइन पाउडर स्प्रे में कन्वर्ट किया, तो इसलिए ये हमारी चीज़ें कहलाती हैं। तो I hope आप लोग ये सारी चीज़ें को समझ गए होंगे। तो बस अब जो है हमारा लास्ट टॉपिक बचा है, यानी कि डिफेक्ट्स इन tablet coating, और इसके बाद हमारा जो tablet coating वाला पूरा पार्ट है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो देखो सिंपल सा फंडा है, डिफेक्ट क्या होते हैं, जब हम कोई टैबलेट बना रहे हैं या टैबलेट हम बना चुके हैं तो बनने की जब निकल के आई है coating के बाद, तो उसमें भाई कोई ना कोई अगर परेशानी हो गई, दिक्कत, तो वो हमारी टैबलेट डिफेक्ट्स कहलाते हैं coating के दौरान। हमने प्रोसेसिंग प्रॉब्लम वाले हमने अलग देखे थे, ये हमारे हैं जब को-, coating कर रहे थे उस टाइम पर क्या डिफेक्ट आए। तो वैसे बहुत सारे हैं, मैंने यहाँ लगभग सात से आठ आपके लिए डिफेक्ट निकाले हैं। पहला हमारा है ब्लस्टरिंग, दूसरा हमारा चिपिंग है, तीसरा हमारा फिलिंग है, चौथा हमारा ब्रीथिंग है, फिर रफनेस है, blooming, sticking and picking and colour variation. देखो ये चीज़ मैं आपको पहले ही बताता हूँ, अगर आपको ये चीज़ याद रखनी है या आपको इक्विपमेंट याद रखनी है या आपको पहले सिस्टम याद रखने हैं तो आपको वो नाम याद रखने पड़ेंगे। अगर आपने ये चीज़ याद कर ली तो इसको डिफाइन तो आप कर ही दोगे, आपको पहले ये नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है। और तो इसके लिए आप कुछ भी चाहो, जो आप प्रैक्टिस करो, एक दो बार करके देखो, ये चीज़ आपको याद होना ज़रूरी है। बाकी बात इसको आप जो डिफाइन करने का काम है वो आप बड़े आराम से कर सकते हो। तो एक एक करके चलिए समझते हैं। पहला हमारा यहाँ पर आता है ब्लस्टरिंग। तो देखो अगर इस चीज़ को मैं डायग्राम से दिखाऊं तो आपको ज़्यादा समझ आएगा, अब ऐसे तो कुछ है नहीं, मैं मोबाइल में दिखा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर होता क्या है कि जो हमारी ब्लिस्टरिंग होती है इसमें क्या है कि जैसे हीट वगैरह ज़्यादा हो गया, यानी कि टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज हो गया, ड्राइंग वगैरह हमारी ज़्यादा हो जाती है, तो जो उसके अंदर हमने सॉल्वेंट वगैरह यूज़ किया था coating के दौरान वो हमारा एवापोरेट हो जाता है। भाई सिंपल सी बात है, कोई मॉइस्चर वगैरह, भाई सॉल्वेंट हमारा लिक्विड फॉर्म में था, मॉइस्चर था, गर्मी ज़्यादा हुई, हीट ज़्यादा हुई, हमारा मॉइस्चर एवापोरेट हो गया और उसकी वजह से हमारा जो सरफेस होगा वो हमारा अनस्मूथ हो जाता है और जगह जगह आपको हल्के हल्के जो है धब्बे से दिखाई देने पड़ते हैं। तो देखो हल्का सा मतलब आपको कुछ इस तरह का मैं मोबाइल में दिखा देता हूँ, इस तरह की आपको जो है ब्लिस्टरिंग यहाँ दिखेगी, या आप और भी चाहो तो सर्च करके मतलब, अ, चेक कर सकते हो। तो इस तरह से, या फिर आपको ऐसे कलर के मतलब आपको हल्के हल्के कुछ, अ, स्क्रैच या धब्बे वगैरह आपको दिखने लगेंगे, जैसे ये हो गया हल्का फुल्का, तो इस तरह की आपको शायद दिख रहा होगा। तो इस तरह की आपको जो है चीज़ें यहाँ पर दिखने लगेंगी। तो ये हमारी ब्लिस्टरिंग एक तरह से हो जाती है। फिर सेकंड हमारा यहाँ पर आता है चिपिंग। इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं? तो देखो ड्राइंग अगर ज़्यादा हो जाती है तो ये प्रॉब्लम होगी, तो हम माइल्ड ड्राइंग यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ड्राइंग एकदम एफिशिएंट ना करके हल्का फुल्का माइल्ड ड्राई करें तो हमारी ये चीज़ जो है ठीक हो सकती है। सेकंड हमारा आता है चिपिंग प्रॉब्लम। तो चिपिंग में क्या होता है कि यहाँ पर जो हमारे जैसे टैबलेट वगैरह होते हैं उसके जो एजेस होते हैं, किनारी वगैरह होती है, वहाँ से हमारे कोई डेंट वगैरह लग जाता है। डेंट मतलब कोई स्क्रैच लग गया या थोड़ा सा पार्ट उसका गायब हो गया या पतला हो गया, तो ऐसी चीज़ें हमारी यहाँ पर चिपिंग प्रॉब्लम कहलाती हैं। कॉजेज़ क्या हो सकते हैं, जैसे मान लो, अ, रोटेशन स्पीड अगर कम हो गई, या हमने जो प्लास्टिसाइजर यूज़ कर रहे थे, यानी कि हम उसको क्या कर रहे थे, थोड़ा सा मतलब फ्लेक्सिबल बना रहे थे, तो उस चक्कर में अगर कोई ये प्रॉब्लम हो जाती है तो हम इसको चिपिंग बोलते हैं। जैसे यहाँ देखो ये आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पर हल्का सा क्या हुआ है, देखो ये चीज़ आपको दिख रही होगी, ये चिपिंग हो गई, यानी कि हमने जो कोटिंग चढ़ाई वो किनारों से एकदम गायब या कोई प्रॉब्लम हो गई, फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा या इन सब के चक्कर में, तो ये चीज़ हमारी यहाँ पर चिपिंग कहलाती है। फिर इसका ट्रीटमेंट क्या है भाई, जो हमारे प्लास्टिसाइजर यूज़ कर रहे हैं उसको उसको हम ओवरकम, उसको मतलब एडजस्ट करके डालेंगे, हमको जितनी ज़रूरत हो कम ज़्यादा वगैरह यूज़ ना करें। थर्ड हमारे यहाँ पर आता है फिलिंग वाली चीज़। तो फिलिंग अगर देखा जाए एक तरह से तो देखो सिंपल सा फंडा है कि हम जो यूज़ कर रहे थे कोटिंग वगैरह अपने, वो अगर हम ज़्यादा मात्रा में यूज़ करें और जब ज़्यादा यूज़ करेंगे तो इससे क्या होगा, तो इससे जैसे हमारी जो बाइसेक्ट वाली लाइन होती है, जैसे मान लो मैं इसको ऐसे ही दिखाता हूँ, मान लो हमारी ये टैबलेट है और इस टैबलेट के ऊपर ये बीच में लाइन है पंचिंग वाली और यहाँ पे हमारी कोई मोनोग्राम लगा है, यानी कि आप जो ब्रांडिंग दे रहे हो अपनी वो है। तो अगर हमने यहाँ पर कोई अपना coating material ज़्यादा यूज़ कर लिया तो क्या होगा, ये चीज़ भी हमारी फिल हो जाएगी, यानी कि ये हमारी दिखेगी नहीं और ये टैबलेट हमारी प्लेन हो जाएगी। तो ये भी एक तरह से ख़राबी है। और मान लो हमने ज़्यादा यूज़ किया तो हमारा जो जो लोगो था ये हमारा क्या हो जाएगा, ये भी हमारा पूरा का पूरा फिल हो जाएगा, अब ये हमारी कोटिंग वगैरह में दिखाई नहीं दे रहा। तो जो इस तरह की प्रॉब्लम होती है ये हमारी कहलाती है यहाँ पर फिलिंग वाली। तो इसको तो बस ठीक करने का एक ही तरीका कि आप मॉनिटरिंग जो करते हैं, यानी कि जब हमारी कोटिंग वगैरह होती है या जब करते हैं इसको, तो वहाँ पर अच्छे से ध्यान दें, तो जिससे ये चीज़ हमारी बहुत जल्दी जो है ठीक हो जाएगी, मतलब आगे प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर हमारी यहाँ पर आती है ब्रीदिंग। और ब्रीदिंग का मतलब यहाँ पर क्या होता है, जैसे पुल की तरह बन जाता है। अब ये दिखाता हूँ क्या होता है। तो जैसे ये समझो कि हमारी जब टैबलेट वगैरह बनती है तो भाई कोटिंग चढ़ाई हमने एक फिल्म की, तो इस तरह से ये मैंने शायद वॉल के ले लिया, लेकिन हाँ इसी तरह की हमारी ये ब्रीदिंग कहलाती है। ये चीज़ हमारी इस तरह से हुट जाती है और एक तरह से पुल की तरह हमारी ये दिखने लगती है। तो टैबलेट के अंदर जब हमारी ये वाली जो प्रॉब्लम आ जाती है तो ये चीज़ हमारी क्या कहलाती है, यहाँ पर ब्रीदिंग कहलाती है, यानी कि एक तरह से पुल बन जाता है। और इसमें भी हमारे जो मेन प्रॉब्लम क्या है, जैसे यहाँ पर हम जब formulation डाल रहे हैं या हम इसमें जो प्लास्टिसाइजर वगैरह अपने यूज़ कर रहे हैं उस चीज़ों को हम यहाँ ध्यान से यूज़ करेंगे तो इसको हम ओवरकम कर सकते हैं। फिर हमारी रफनेस आ जाती है, तो रफनेस तो आप जानते ही हैं भाई, थोड़ा सा धुंधलापन या आपको ऐसे छिदने वाली जो फीलिंग आती है कि एकदम स्मूथनेस नहीं आती है, तो ये सब प्रॉब्लम अगर आती है टैबलेट में कोटिंग के दौरान तो ये रफनेस होती है, क्योंकि हमको तो चाहिए एकदम पॉलिशिंग, एकदम बढ़िया चीज़ चाहिए हमको टैबलेट। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम होती है तो ये हमारी रफनेस कहलाती है। और ये प्रॉब्लम क्यों हो सकती है, तो इसको ऐसे समझो, मान लो ये हमारी टैबलेट है और यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, इसको भाई को वो कर रहे हैं, स्प्रे कर रहे हैं। अब मान लो कि यहाँ से हमारी भाई ड्राई भी हो रहा है साथ में, ये भी हम देख रहे थे क्योंकि ड्राइंग भी करनी है। तो मान लो यहाँ से ये मटेरियल था जो हमारा कोटिंग का, वो इस पर चिपकने से पहले हमारा ड्राई हो गया और ड्राई होकर वो इसके ऊपर चिपक गया। तो अब जब ड्राई पाउडर हमारे यहाँ चिपकेगा तो भाई ये क्या होगा, ये स्मूथ होगा कि रफ होगा? सिंपल सी बात है, आप सूखा पाउडर ले लो और एक तरफ आप चिकनी कोई पानी वाली चीज़ ले लो, तो भाई कौन सी चीज़ स्मूथ होगी, चिकनी पानी वाली। और जो सूखा होगा वो हमारा क्या हो जाता है, थोड़ा सा रफ सरफेस क्रिएट कर देता है। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम आती तो यहाँ से हमारी टैबलेट क्या हो जाती है, रफ दिखाई देने लगती है हमको।
तो यहाँ देखिए, जैसे आपको ये टैबलेट दिख रही होंगी तो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा टैबलेट का जो एरिया वो हमारा रफ हो जाता है। तो इसको हम कहते हैं रफनेस। अब इसको अगर हमें ठीक करना है तो हम क्या करेंगे कि जैसे हम जब इसके ऊपर कोटिंग कर रहे थे तो जो हमारा नोज़ल है वो अगर हमारा ज़्यादा दूर है तो उसको हम थोड़ा सा पास कर सकते हैं, जिससे जो हमारा इसका कोटिंग है उसको सूखने का टाइम ना मिले और हमारी ये अच्छे से और एफिशिएंट एकदम कोटिंग हो पाए। तो ये हमारी रफनेस वगैरह हो गई है। बाकी ड्राई को हम थोड़ा सा कम कर सकते हैं जिससे हमारा मटेरियल सूखे ना और हमारा मटेरियल एकदम बढ़िया बने। तो ये हमारी हो गई यहाँ पर रफनेस वाली प्रॉब्लम। फिर हमारी ब्लूमिंग वाली प्रॉब्लम आती है यहाँ पर। तो ये भी हमारी ऐसे आती है कि जैसे मान लो अगर टेम्परेचर हमारा हाई हो गया, हमने कहीं टैबलेट बन के आ रही है, रख के आ रही है और वहाँ पर टेम्परेचर अगर हाई होता है तो वो टैबलेट हमारी क्या हो जाएगी, डल हो जाएगी और हैज्ड हो जाएगी। ये मैंने आपको पहले ही बताया क्यों हो जाएगी, क्योंकि जो हमारा सॉल्वेंट वगैरह वो हमारा एवोपरेट हो जाएगा ज़्यादा हीट में और इससे उसका क्या हो जाएगा, वो सूखा सूखा हो जाएगा और वहाँ पर वो हमारी फीकी लगने लगेगी, डल लगने लगेगी। तो इस टाइम पर हमारी ये प्रॉब्लम ब्लूमिंग भी कहलाती है और ये आप डल और हैज नाम से भी इसको देख सकते हैं। अब इसका इलाज क्या है, तो सिंपल सी बात है, हम यहाँ पर जो हमारे प्लास्टिसाइजर से उसका अगर हम यहाँ पर यूज़ कम करेंगे तो ये इसमें हम ठीक कर सकते हैं। बाकी वही थोड़ी सी हीटिंग वगैरह कम करें, माइल्ड हीटिंग में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ये सारी प्रॉब्लम है। फिर हमारे यहाँ पर आते हैं स्टिकिंग एंड पिकिंग। तो देखो इसको हम पहले भी समझ चुके हैं, स्टिकिंग मतलब सिंपल है, हमारी ये मान लो टैबलेट है तो कहीं से मान लो हमारी जगह इस तरह से आपके कहीं छूट गई है या हमारा जो टैबलेट की कोटिंग वगैरह है वो हिस्सा हमारा कहीं चिपक गया है, टैबलेट हमारी जो हमारा पेन था उसके अंदर कहीं चिपक गया, तो ये सब चीज़ें हमारी स्टिकिंग और पिकिंग कहलाती है। स्टिकिंग मतलब कहीं चिपकना और पिकिंग मतलब मान लो टैबलेट का इतना हिस्सा हमारा पेन के अंदर ही चिपका रह गया। तो ये सब जो हमारी प्रॉब्लम होती है हमारी स्टिकिंग और पिकिंग कहलाते हैं। इसको हमने टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग के दौरान भी देखा था, तो वही हमारी सेम चीज़ें हैं। अब इसको अगर हमें ठीक करना है तो जो हमारी एप्लीकेशन रेट है, यानी कि जिस तरह से हम अपने लिक्विड को उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं या चीज़ों को अप्लाई कर रहे हैं, उसको हम थोड़ा सा ठीक कर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा कम कर सकते हैं, इससे आराम आराम से हमारी चीज़ें जो है एकदम मिक्स होकर अच्छे से बने, ठीक है। फिर हमारा कलर वेरिएशन आता है, तो इसमें सिंपल सी प्रॉब्लम है कि अगर हमने जो फिल्म कोटिंग करी है वहाँ पर अगर हमारा कलर अलग अलग है, हमारी टैबलेट में इधर अलग कलर उधर अलग कलर, थोड़ा सा मतलब कहीं हल्का कहीं ज़्यादा, ये सब प्रॉब्लम है, तो ये हमारी कलर वेरिएशन वाली प्रॉब्लम कहलाती है। और इसको ठीक करने के लिए हम अपनी मिक्सिंग को ठीक कर सकते हैं, इंप्रूव या और मिक्सिंग, यानी कि हम उसको जब मिक्स कर रहे हैं, अपने पेन वगैरह घुमा रहे हैं, तो इन सब चीज़ों को हम ध्यान से देख सकते हैं। तो ये हमारी नॉर्मल सी चीज़ें थी। तो I hope आप लोगों को ये सब चीज़ें समझ आ गई होंगी। बहुत बड़ा लेक्चर हो गया, लेकिन आपका कोटिंग वाला देखो ये सारे के सारे नोट्स हैं और तैयार नोट्स हैं, तो इसको मैं डाल भी दूंगा अभी आपको टेलीग्राम पर या website पर आपको बहुत जल्दी ये अपलोड कर दिए जाएंगे। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो समझ आ गई होगी। अब आपको कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। बाकी अगर कोई सुधार या कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and अपना और अपनी फैमिलीज़ का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।